हमारे घर में हमें ये सिखाया जाता था कि यार आप ना ये पानी पूरी वगैरह कुछ खाओ मत। वो इसलिए मत खाओ कि हम एक बार तो अफोर्ड कर सकते हैं, पर आपको आदत लग जाएगी। आदत लग जाएगी तो वी डोंट हैव मनी. मैं 2011 में शिफ्ट हो गया था यहाँ, मैं 12 में वापस भाग गया। मुझे मैं जहाँ जाऊँ इनसिक्योरिटी फील हो, कम फील हो। तो जब नेशनल अवार्ड मिला था, मेरे फादर चंद उससे तीन चार महीने पहले चल बसे थे। तो जब वो अवार्ड लिखा लिया था ना, तो मुझे बहुत दुख हुआ कि कल को मेरे फादर होते ना तो उनकी मतलब ऐसे छाती चौड़ी हो जाती कि यार नेशनल अवार्ड मिला है मेरे बेटे को।
मैंने सुना है कि tumbbad पहले Aamir Khan करने वाले थे, क्या आपको भी लगा था अंदर ही अंदर कि मेरी फिल्म ऑस्कर के लिए जाना चाहिए था?
आ, जैसे मैंने कहा ना कि उस समय तो फिर भी लगता था कि ऑस्कर जाए या एक वैलिडेशन आपको फील फील होता है, पर मुझे लगता है आज की डेट में क्या फ़र्क पड़ता है, कौन सा ऑस्कर।
दो नेशनल अवार्ड्स के बाद क्या काम मिलना आसान हो गया आपके लिए?
हम्म, बिल्कुल नहीं।
लोग कह रहे हैं जैसे Akshay Kumar पाँच पाँच छः छः फिल्में कर रहे हैं साल की, और एक होता है Aamir Khan school of thought जो एक फिल्म एट वन टाइम, जब तक आमिर को फिल्म पसंद नहीं आती रिलीज भी नहीं होती।
हम्म, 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 हम्म।
लोग कह रहे हैं अभी पाँच छः फिल्म Akshay Kumar जो करते हैं ओवरडोज हो गया, जिसकी वजह से उनकी फिल्में नहीं चल रही हैं। आपका स्कूल ऑफ थॉट कौन सा है?
मेरा स्कूल ऑफ थॉट है Aamir Khan. मैंने मेरी ज़िंदगी में Aamir Khan के हिसाब से वर्क किया।
Tumbbad 2 कब आएगी पूछ लो।
यार छः साल हो गए हम कुछ क्रैक करने की कोशिश कर रहे हैं, पर हम वो फिल्म ऐसे बिल्कुल भी नहीं बनाना चाहते कि प्रोजेक्ट की तरह कि tumbbad को प्यार मिला तो आप बना दो। मुझे सिद्धार्थ से बात करके बहुत मज़ा आया। आप प्लीज़ Subscribe कीजिए सिद्धार्थ के podcast को।
सोहम भाई, पहले तो हम लोग मैचिंग मैचिंग है, हाँ दोनों भाई ऑलमोस्ट सेम।
<laughs> कोइंसिडेंस है पर अच्छा है। लोगों में कहेंगे जुड़वा जुड़वा शो, इस शो का नाम होना चाहिए इस वाले एपिसोड का जुड़वा शो, राइट
अच्छा है, जुड़वा शो। बट भाई, national award winning producer, Ship of Theseus, Tumbbad, incredible, बहुत रिस्पेक्ट कमाई भाई आपने।
जी।
मैंने सुना है कि आप एक real estate दिग्गज है, ऐसा सच है?
<laughs> हाँ, मतलब अ, ऐसा सच है, अ, पर ये ऐसा नहीं है कि मेरी फैमिली भी का बिजनेस था। My father use to earn three K per month और हम पांच बहन भाई हुआ करते थे। तो हमारे घर में कोई पॉकेट मनी का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता था कि पॉकेट मनी क्या होती है। ये मुझे कॉलेज जाके पता चला कि लोग कहते थे यार मेरी पॉकेट मनी इतनी है। हमारे तो इतना होता था कि खाना मिल जाए, कपड़ा मिल जाए, बहुत है। तो वहाँ से मैं आता हूँ। तो जब मैं, मेरा टीनेज था, पंद्रह साल का मैं था, तब से सिर्फ एक चाह हुआ करती थी कि पैसे कैसे कमाएंगे, पैसे कब कमाएंगे, कैसे कमाएंगे।
तब स्कूटर का ज़माना हुआ करता था। आपको लगता था आपके घर में वेस्पा बहुत ही कूल स्कूटर माना जाता था कि यार वेस्पा कब आएगा। हीरो होंडा नया आया था, यामा एक बाइक थी, मतलब हीरो होंडा ज़्यादा प्रेफर करते थे लोग क्योंकि उसकी एवरेज ज़्यादा हुआ करती थी, यामा की एवरेज कम हुआ करती थी। यामा कूल बाइक हुआ करती थी। आपको लगता है यार यामा कभी ले पाएंगे क्या, कार की तो बात ही नहीं थी। तो वो सपने ये थे कि मतलब मेरी टीनेज ऐसी नहीं बीत, जबकि ऐसा नहीं है कि मैं सबसे छोटा बच्चा था मेरे घर का, ऐसा कोई नहीं है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आपको काम करना है, आप बड़े हो, कोई जिम्मेवारी नहीं थी। पर गरीबी जो होती है ना, ये बच्चों को बहुत जल्दी मैच्योर कर देती है। बच्चे अपने आप मैच्योर हो जाते हैं। मतलब आ, हमारे घर में हमें ये सिखाया जाता था कि यार आप ना ये पानी पूरी वगैरह कुछ खाओ मत, वो इसलिए मत खाओ कि हम एक बार तो अफोर्ड कर सकते हैं, पर आपको आदत लग जाएगी, आदत लग जाएगी तो वी डोंट हैव मनी. तो उस फैमिली सेटअप से आता हूँ तो मैंने पंद्रह साल की उम्र से एक सपना हुआ करता था पैसे कैसे कमाऊँ। तो और सत्रह साल की उम्र में मेरा काम चालू हो गया था। मैं कॉलेज करता था, पैसे भी कमाता था। मैं कॉलेज जाता नहीं था, मैं मेरी शॉप थी, मतलब उसको दुकान बोलते थे अभी, मतलब ऑफिस या शॉप नहीं थी, हम क्लियरली दुकान बोलते थे कि मैं दुकान जा रहा हूँ। तो मेरा कमीशन एजेंट का काम कुछ हुआ करता था, कमोडिटी का। तो वो मतलब मेरे भाई ने शुरू किया था। और लकीली क्या हुआ, मेरा भाई एक दिन छः सात दिन पंजाब गया कुछ काम से, तो मैंने टेक ओवर कर लिया। और उसने कहा कि यार तू ज़्यादा बेटर कर रहा है मेरे से, तू ही कर। ये उसका बड़प्पन था। नहीं तो एक होती है ना इनसिक्योरिटीज़ होती है ब्रदर्स में कि यार ये, जबकि शुरू उसका किया हुआ था। तो मैंने वहाँ से टेक ओवर कर लिया। तो फिर मैं पैसे कमाने में मेरा मन लग गया। मैं कॉलेज में जाता नहीं था कुछ भी, सिर्फ लास्ट के डेढ़ महीने पढ़ना, एग्ज़ाम देना। तो मेरे लिए जो दुनिया होती थी ना वो डेढ़ महीना होती थी कि उसी में क्रिकेट खेलने को मिलता था, उसी में दोस्तों के साथ हैंग आउट करने के लिए मिलता था। जैसे किसी दोस्त का बर्थडे अगर दोपहर में है तो मैं नहीं जा सकता था, अटेंड नहीं कर सकता था, क्योंकि मैं मेरी दुकान पे होता था, काम कर रहा होता। तो वहाँ से धीरे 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 बनाया बनाया, ऊपर वाले की बहुत कृपा रही। मुझे लगता है कि ये सब चीज़ें डेस्टिनी होती है। मतलब हमें लगता है कि हम कर रहे हैं, मुझे लगता है कि जो हमने हासिल किया है वो भी हमारा नहीं है, और जो रह गया, जो हासिल नहीं कर पाए, मतलब सक्सेस भी हमारी नहीं है, फेलियर भी हमारे नहीं है, मुझे लगता है। तो मेरे केस में ऊपर वाले की कृपा रही, तो मैंने वहाँ से धीरे धीरे real estate करके फिर बॉम्बे, तो it's a long journey.
National award winner, but within the first few years आपने शिप ऑफ थीसिस फिल्म बनाई थी।
जी जी,
उस वक्त लोगों का परसेप्शन क्या था? क्योंकि आज लोग कंटेंट की बात कर रहे हैं सोहम भाई, हाँ कंटेंट कंटेंट।
राइट राइट राइट,
आपने उसके बारे में सोच लिया था दस पंद्रह साल पहले, लिटरली।
जी जी।
तो रेजिस्टेंस फेस किया था शिप ऑफ थीसिस के लिए?
बहुत ज़्यादा, मतलब लोग पूछते थे इसका नाम शिप ऑफ थीसिस कैसे, कैसा नाम है ये, मतलब मैं कोई भाई इंटेलेक्चुअल हूँ नहीं। मैं शाहरुख खान, सलमान खान, मैंने पहली डेनिम पहनी थी सलमान खान को देखकर कि अरे मैं, हमारे घर में क्या होता है वो स्टिच वाली पैंट होती थी, ग्रीन कलर की पैंट, ग्रीन कलर का शर्ट, ग्रे कलर की पैंट, ग्रे कलर का शर्ट, वो तीन चार जोड़ी कपड़े होते थे जो दर्जी से बन के आते थे। मैं कॉलेज में था, थोड़े पैसे, पैसे कमाने लगा था, तो सलमान खान मेरा उस समय से हुआ करता था। मैंने मेरे भाई को कहा था, मेरा भाई जयपुर गया हुआ था, तो दो डेनिम लेके आया था मेरे पास, मेरे लिए, एक लाइट ब्लू डेनिम और डार्क ब्लू शर्ट, एक बेज कलर की डेनिम और लाइट कुछ ऐसा शर्ट। तो वहाँ से हम आते हैं, तो ऐसा नहीं है कि मेरा कुछ भी कोई ऐसा नाता था, पर I guess जब आप छोटी उम्र से कुछ बिजनेस करते हो तो कुछ स्किल आपके अंदर डेवलप हो जाते हैं, या कुछ ऊपर वाले की कृपा होती है, डेस्टिनी होती है। मुझे समझ में आ गया था कि यार कौन से लोगों के साथ रहना है, कौन से लोगों के साथ काम करना है। शिप ऑफ थीसिस से पहले मैंने एक और पाप किया था, उसका नाम था बाबर।
<laughs> अब पाप क्यों?
तो वो <laughs> इसलिए कि मतलब इतनी घटिया फिल्म थी, जबकि फिल्म की प्रमाइस बुरी नहीं थी, उस समय वैसी फिल्में बनती थी, और वो फिल्म ऐसी बन नहीं पाई जैसी हम चाहते थे कि ये गैंगस्टर है और उसमें गाने होते थे गली गली में रौब जिसका, माशाअल्लाह खौफ जिसका, बंदा छतरी वतरी निकाल रहा है और ऐसे उड़ा रहा है लोगों को, तो वैसी फिल्म कुछ मैंने की थी। तो मुझे उसके बाद समझ में आया कि यार बॉस ये नहीं वर्क करेगा। जो भी आदमी पहले आता है ना बाहर से, उसको कहता है मुझे हीरो बनना है, आप बनने तो यहाँ शाहरुख खान आए थे। फिर आपको समझ में आता है कि नहीं यार, you have to learn the craft, acting सीखनी पड़ेगी, एक्टिंग के साथ प्यार करना पड़ेगा। और जब आप आते हो तो पहले कॉन्सेप्ट ये होता है कि घर वालों को कह के आते हो यार कि छः महीने में वापस आ जाऊंगा, नहीं चला तो। हर लार्जली आप देखो अगर बाहर से कोई आदमी आता है ना एक्टर बनने के लिए, तो अपने घर वालों को कह के आता है कि मैं छः महीने में आ जाऊँगा, एक साल में आ जाऊँगा, कुछ नहीं हुआ तो। तो मेरा भी ये कॉन्सेप्ट था, पर धीरे धीरे चेंज हो गया, भाई यहाँ रहना पड़ेगा, काम करना पड़ेगा। फिर मैंने शिप ऑफ थीसिस बनाई, उसके बाद गाड़ी ठीक सी चली, मतलब उसके बाद नेशनल अवार्ड मिला, फिर tumbbad चालू हुई, उसके बाद तलवार की, तो ठीक से प्रोजेक्ट ही किए मैंने। मुझे मुझे मतलब ऊपर वाले समझ दे।
पर एक real एस्टेट बंदे को एक्टिंग प्रोड्यूसिंग का चस्का कहां से लगा?
शाहरुख खान, मतलब शाहरुख खान की वजह से मुझे ऐसा लगा कि यार, मतलब वो जो सरफेस पे होता है ना कि वो कुछ तो होता है जो आपको शुरू करवाता है। जहाँ तक मुझे याद है, एक फिल्म देखी थी मैंने, रेवोल्यूशनरी रोड शायद, अगर मैं प्रोनाउंस सही कर रहा हूँ तो, डिकैप्रियो था उसमें और केट विंसलेट थी, और उसको बहुत घुटन हो रही होती है कि वो स्मॉल टाउन से होती है।
हम्म।
मेरी भी प्रॉब्लम ये थी कि मुझे ये नहीं समझ में आ रहा था कि मैं खुश क्यों नहीं हूँ। मेरे पास सब कुछ था, मैंने बिजनेस में मतलब ज़ीरो टू हीरो का सफ़र विद इन सिक्स सेवन ईयर्स पूरा कर लिया था, इतना फास्ट था मेरा सफ़र। तो पैसे थे, घर था, गाड़ी थी, सब कुछ था, पर अंदर से एक सेटिस्फेक्शन नहीं था।
मुझे बहुत घुटन होती थी स्मॉल टाउन में। मुझे लगता था मुझे शायद कुछ एक्सप्रेस करना है, कुछ एक्सप्लोर करना है, मुझे यहाँ से निकलना है, मुझे यहाँ से निकलना है, मुझे यहाँ से निकलना है। और शाहरुख खान का मैं फ़ैन हुआ करता था और मुझे लगता था कि यार शाहरुख खान जैसा चार्म अगर किसी बंदे में पाँच परसेंट भी नहीं है तो उसे जीने का हक नहीं है। मैं इतना हार्डकोर फ़ैन होता था शाहरुख खान का। तो फिर वहाँ से लगा कि यार मैं बॉम्बे जाता हूँ, बॉम्बे ट्राई करता हूँ, क्योंकि मुझे ना पैसों का गेम थोड़ा सा समझ में आ गया था। मुझे ऐसा लगता है कि मेरे लिए कि यार पैसा इन दी एंड एक नंबर है कि आप इस शहर में रहो तो ये नंबर इनफ है। उसके बाद तो आप बीस लाख की कार में घूमो या बीस करोड़ की कार में घूमो, इट डजेंट मैटर। कार है ना, एसी है, इट्स इनफ। तो मुझे लगा यार मुझे कुछ और करना है, कुछ और करना है। तो स्ट्रगल ही चलती रही लाइफ में, अभी तक भी स्ट्रगल ही चल रही है। मुझे लगता है उसकी कॉस्ट बहुत होती है। जो आप पूछ रहे हो ना ये सवाल कि real estate का बंदा यहाँ आना, यहाँ के फिल्म बनाना, क्योंकि आपको ऐसी जर्नी बहुत मिलेगी यार कि आ, मतलब जो करते हैं मैं उनको सल्यूट करता हूँ कि मैं सड़क पे सोया, मैं वड़ा पाव खाया, उनका करेज अलग होता है। पर ऐसी जर्नी आपको मिलेगी, पर ऐसी जर्नी आपको नहीं मिलेगी जब आपके पास सब कुछ है, सब कुछ आपने एक बार अचीव कर लिया, फिर आप ज़ीरो से शुरू कर रहे हो। क्योंकि मुझे याद है कि ये जो कॉफ़ी मैं पी रहा हूँ, मैं जब बॉम्बे आया था तो मैं आपको बता नहीं सकता था, मुझे इतना एलियन फील होता था। उस समय सी सी डीज़ हुआ करते थे। मेरी ऐसी हिम्मत नहीं पड़ती थी कि मैं सी सी डी में जाके कह दूं कि I need a cup of cappuccino. कैसे बोलते हैं I need a cup of, मतलब वो जो English नहीं आना, क्योंकि मैं जयपुर से भी नहीं हूँ, देयर इज़ अ डिफरेंस कि आप जयपुर से हो या आ, तो कुछ तो पता होता है, आप hindi मीडियम से हो, English का आपको कुछ पता नहीं है।
हम्म।
2010 का तो माहौल अभी तो मतलब इतनी लैंडस्केप चेंज हो गई है कि hindi कूल हो गई है। 2010 में अगर आपको hindi आती या English आती नहीं है तो आप अछूत हो, आप कुछ और हो।
अरे सर उस टाइम पे भाई मुझे याद है हम लोग नाइट क्लब जाते थे अगर कभी कभार।
मतलब तो गाने अब कौन से बज रहे हैं, आप करोगे क्या? आपने तो सुने भाई hindi गाने, वहाँ बजे बज रहे हैं English गाने, और आपको लगता है कि यार ये क्या है, मैं आप कैसे करोगे क्लबिंग भी, क्योंकि क्लब में बजी अंग्रेजी गाने रहे हैं। अंग्रेजी जो है ना, मतलब जैसे एक फिल्म आई थी अंग्रेजी मीडियम, वो ये सॉरी अपने English विंग्लिश, मुझे लगता है इतना बड़ा सब्जेक्ट है कुछ बच्चों के लिए English कि डरावना सब्जेक्ट है। इट्स अ प्रिविलेज कि अगर आपको English आती है, आप English मीडियम स्कूल में पढ़े हो, इट्स अ प्रिविलेज। आप बड़े शहर में पैदा हुए हो, इट्स अ प्रिविलेज। ये चीज़ें से मैंने बहुत सफ़र किया है। मैं इतना सफोकेटेड फील करता था, मुझे लगता था मैं यहाँ से भाग जाऊँ, मैं भाग जाऊँ। मैं 2011 में शिफ्ट हो गया था यहाँ, मैं 12 में वापस भाग गया। मुझे मैं जहाँ जाऊँ इनसिक्योरिटी फील हो, कम फील हो, ऐसे लगे कि यार मुझे कुछ आता नहीं है। मेरे साथ जो मेरे कलीग मेरे से मेरे अंडर काम कर रहे हैं वो मुझे अपने आप से सुपीरियर लग रहे हैं, क्योंकि उनको एक भाषा आती है English.
तो आप कॉम्प्लेक्स में गिर गए थे।
बहुत बहुत ज़्यादा, मतलब मेरा एक और साथ में एक और कॉम्प्लेक्स था, अगर ये आपकी फर्स्ट जॉब हो, आपको पता है भाई इसके अलावा कोई ऑप्शन ही नहीं है, करना तो ये पड़ेगा, तो फिर भी ईजी होता है कि कन्फ्यूजन नहीं होता। मैं ये सोचता रहता था कि मेरा एक पूरा वक्फा ऐसा निकला है, एक डेकेड ऐसा निकला है, इसलिए शायद मैं इतनी कम फिल्में कर पाया हूँ, क्योंकि मैं सोचता रहता था कि मुझे यहाँ रहना है या छोड़ दूँ, रहना है छोड़ दूँ, रहना है छोड़ दूँ, क्योंकि मेरा ब्रेड बटर वहाँ से नहीं आता है, मेरी कोई ज़रूरत की चीज़ें यहाँ से नहीं आती है फिल्म इंडस्ट्री से, ये तो मैं मेरे पैशन के लिए कर रहा हूँ, शौक़ के लिए कर रहा हूँ। तो इतना ग्रिल्ड होने की क्या ज़रूरत है कि आपको पीसा जा रहा है, कूटा जा रहा है, आपको मतलब आपको ऐसा लगता है जैसे वो साइंस में शायद कुछ ऐसा करते थे कि मेंढक को खोलते पानी में रखते हैं, आप समझ रहे हो, वो ना मर रहा है ना जिंदा है।
हम्म।
मेरी स्टेट दस साल ऐसे रही है कि every minute I am thinking I am less, I am less, insecurity, inferior, सब कुछ होते हुए भी आप समझिए कि एक आदमी ने जर्नी की है जीरो टू हीरो की एक टाइम पे, अब अपने ट्वेंटीज़ में इतने पैसे कमाए हैं, उसके बाद उसका कॉन्फिडेंस इतना कमज़ोर हो जाता है कि उसको लगता है कि यार मैं तो कुछ भी नहीं हूँ, मुझे तो कुछ भी नहीं आता, मुझे यहाँ की फिल्में नहीं पता, मुझे पता नहीं भाई अल पचिनो कौन है, हमने तो फिल्में चार देखी थी इंग्लिश की, True Lies, Titanic, Speed, Jurassic Park, वो भी hindi में डब।
हम्म
तो स्टेलन और शिवाजी नगर, इसके अलावा आपको पता नहीं मार्लन ब्रांडो कौन है, आपको पता नहीं टॉम क्रूज कौन है, 2010-11 की बात कर रहा हूँ मैं। मैं एक रिकी मार्टिन करके कुछ स्पेनिश सिंगर होता था, मुझे लगता था कि यार ये टॉम क्रूज भाई साहब हैं। तो आपको इन्फॉर्मेशन नहीं है, आप जहाँ जा रहे हो लोग बात कर रहे हैं म्यूज़िक की, लोग बात कर रहे हैं जो भी उस पॉप सिंगर की, गाने अंग्रेजी गा रहे हैं, और आपको लगता है कि यार तुमको कुछ आता नहीं है, जबकि आपने पूरी एक जर्नी खड़ी की है। तो वो जो आप कह रहे हो ना बाहर से आते हैं, जैसे कि ये जो कॉन्वर्जेशन अभी चलती है ना कि नेपोटिज्म, अरे भाई कौन सा नेपोटिज्म, मुझे हंसी आती है। इसकी इतनी लेयर्स हैं, आप समझिए कि एक तो भैया एक आदमी आया है श्री गंगानगर से,
हम्म।
फिर एक आदमी आया, ये एक एक आदमी है, दूसरा आदमी आया है जयपुर से जो उससे ज़्यादा प्रिविलेज का आदमी है, तीसरा आदमी आया है जयपुर से जो इंग्लिश मीडियम का पढ़ा हुआ आदमी है, ठीक है, चौथा आदमी आया है जो बॉम्बे से है। अभी अगर आप बॉम्बे से हो, अगर आप इंडस्ट्री से नहीं हो, हम तो शुरू कर रहे हैं बारहवें लैब से, ठीक है, श्री गंगानगर वाले, जयपुर वाले कर रहे हैं आठवें नौवें लैब से, आप बॉम्बे से तो आप कर रहे हो तीसरे लैब से चालू, क्योंकि आपको पता है कि आपके कहीं ना कहीं दोस्त हैं, कहीं ना कहीं कनेक्शन है, आपको आइसोलेशन फील नहीं होता, आप अपने माँ बाप के साथ रहते हो, जो भी आपका सेटअप है।
हम्म।
हम जब आए थे तो मैं जॉइंट फैमिली से आता हूँ, मैं हम आपके कौन टाइप की फैमिली से आता हूँ कि भाई माँ भाई बहन, आपको इतना अकेलापन लगता है।
और मैं ना एनएसडी से आता हूँ ना एफटीआई से आता हूँ, तो और प्रॉब्लम है क्योंकि आपको कोई दोस्त ही नहीं है। आप किसके साथ हैंग आउट करोगे, किसको दिल की बात बताओगे? तो फील आइसोलेटेड, इतना अकेलापन, इतना अकेलापन। अगर आप बॉम्बे से हो तो आपके दोस्त यहाँ हैं, आपको बताने के लिए अरे सब कुछ नहीं हो जाएगा। आपके कनेक्शन से आपको पता है कि पीआर कैसे होता है, सोशल मीडिया क्या होता है, कपड़े क्या होते हैं। हम जैसे लोगों को आठ दस साल तो ये फिगर आउट करने में लग जाता है। इतनी, इतना जर्नी का फ़र्क है। और फिर जो इंडस्ट्री से हैं उनके तो मज़े हैं ही। एटलीस्ट मैं ये नहीं, बिल्कुल ये कॉन्वर्जेशन के दो पहलू हैं। एक पहलू ये कि मेरा बेटा होगा तो मैं भी भैया उसको कहूँगा कि हाँ तुम ये करना चाहो तो करो, पर फ़ायदे हैं उनके कि आपके लिए प्रोजेक्ट्स प्लान हो रहे हैं। आप तीन प्रोजेक्ट्स ख़राब भी दे दोगे तो भी आपकी एक, आपके हिसाब से चीज़ें प्लान हो जाएंगी, आपके कनेक्शंस हैं, चीज़ें हैं। तो ये जो जर्नी है ना, ये बहुत कॉम्प्लेक्स और बहुत इसकी लेयर्स हैं कि कौन से वाले आउटसाइडर हो आप, बॉम्बे वाले आउटसाइडर हो, जयपुर वाले आउटसाइडर हो, जयपुर में इंग्लिश मीडियम वाले आउटसाइडर हो, आप गांव वाले आउटसाइडर हो। अब गांव वाले के लिए तो उसको बेचारे को, मैं आपको सच बताता हूँ, मैं hindi की डिक्शन क्लासेस लेता था। बाबर जो मेरी पहली फिल्म थी उसमें मेरी डबिंग करवा दी गई थी, ये कहकर कि यार तुम्हारे ना hindi में एक्सेंट बहुत आता है। मैं करना नहीं चाहता था पर सब लोग यही कह रहे थे, मैंने कहा ठीक है। जबकि मैं उस फिल्म को मैंने प्रोड्यूस भी किया है, पर आपके आसपास के लोग आपको समझाते हैं कि नहीं नहीं यार ये ख़राब लगेगा, तो मैंने डबिंग कर दी। मुझे याद है कि आनंद मिश्रा करके एक टीचर आते थे, दो घंटा मुझे पढ़ाते थे रोज़ाना। प्रेमचंद पढ़ा करता था मैं उनके साथ बैठकर, मुंह में पेंसिल रख कर कि जबड़ा कैसे खुले। तो कितने ये, ये कॉम्प्लेक्सिटी है ही नहीं ना बॉम्बे वालों की या इंडस्ट्री वालों की तो छोड़ ही दो। तो एक अलग ही बहुत ही लंबा ये टॉपिक है जिस पे बात होनी चाहिए कि कौन से आउटसाइडर, किसकी बात कर रहे हो भाई। नेपोटिज्म एक चीज़ नहीं है, उसके लिए अगर आप बॉम्बे से हो तो आप फॉर्चुनेट ही हो। आप में और मेरे में बहुत फ़र्क है अगर आप बॉम्बे से हो तो, कि आपका सपोर्ट सिस्टम यहाँ है, माँ बाप, भाई बहन, दोस्त यार, आपको पता है कौन से क्लब में जाना है, कौन सा खाना खाना है। मेरे को आज भी ना, मैं किसी फैंसी रेस्टोरेंट में जाऊँ ना, तो मैं मेरी वाइफ को कह देता हूँ यार तुम ही ऑर्डर कर दो, मुझे तो ना तो प्रोनाउंस करना, मुझे आज भी हेजिटेशन होती है क्योंकि है ये फर्स्ट हैंड प्रॉब्लम है लोगों की।
ये आपकी जो चॉइसेस ऑफ फिल्म्स हैं बहुत अलग है, बहुत अलग है।
हाँ।
क्यों अलग है? इज इट बिकॉज आपने बोला अपने आप से कि जो भी राह पकड़ूंगा वो अलग होगा, रिबेलियस राह जो कहते हैं ना, या फिर अच्छे लोग हैं आपके इर्द गिर्द जो आपको बताते हैं शिप ऑफ थीसिस बना भाई, Tumbbad बना, क्योंकि उस टाइम पे ऐसी फिल्में बनाना लोग सोचते होंगे कि ये सठिया चुका है बंदा, एम आई राइट?
हम्म, हम्म, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो शिप ऑफ थीसिस बताने वक्त क्या क्या कठिनाइयाँ आपने झेली?
ये जो बात है ना आपकी, मतलब मैं इसमें बहुत ही स्ट्रांगली मानता हूँ। मेरी फेवरेट फिल्म है बच्चन साहब की हम। मुझे कोई बोले कि कौन सा किरदार करना चाहोगे, मैं कहूँगा भाई टाइगर करूँगा। बच्चन साहब मुझे उससे ज़्यादा किसी में प्यारे नहीं है। वो काले कपड़े, लाल गमछा, कहते हैं कि कुमार जैसे ज़िंदगी में चलने, ज़मीन पर चलने के लिए पैरों की ज़रूरत होती है, वैसे तुम्हारी बेटी को कोई ला सकता है तो है टाइगर। कट्टो अमिताभ बच्चन, काले कपड़े, लाल गमछा, बख्तावर। मैं वहाँ से आता हूँ, अब वहाँ से फिल्म बनाता हूँ शिप ऑफ थीसिस। फिल्म देखता हूँ अंदाज अपना अपना, favourite film Hera Pheri, Welcome, Amour French film. तो जो रेंज है ना, वो मुझे लगता है कि ऊपर वाले का काम है। ये हमको लगता है कि there is a free will. मैं तो कुछ और बनाने आया था, तो मैं तो अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान की फिल्में बनाने आया था, पर डेस्टिनी ने मुझे कुछ और दिया हुआ था। तो वो डेस्टिनी का जब डिज़ाइन होता है तो वैसे ही उसके हिसाब से आपके आसपास के लोग होते हैं। कि एक स्पीलबर्ग साहब की लाइन है, मैंने कहीं सुनी हुई है, मैंने कहीं पढ़ा नहीं हुआ, किसी ने मुझे बताई थी कि आप करेक्ट लोगों के साथ रहो ना तो भी सीख जाते हो। तो मेरी जर्नी ये रही है कि मैं करेक्ट लोगों के साथ रहा हूँ। जो भी मैंने सीखा, जितना भी आता है, मैं जहाँ भी पहुँचा हूँ, मेरे लिए बहुत है। श्री गंगानगर का लड़का, एक बार शूटिंग हो रही थी, मनोज बाजपेयी साहब शूटिंग कर रहे थे, गंगानगर में कहाँ शूटिंग होती है, तो एक ही फिल्म हमारे यहाँ शूट हुई है, पिंजर। और मैं ऐसे दूर से देख रहा हूँ, बाउंसर ने रोक रखा है, मैं सोच रहा हूँ यार ये कितना राक्षस जैसा आदमी मुझे जाने क्यों नहीं दे रहा, जाए तो मैं थोड़ा नज़दीक चला जाऊँ, शूट देख लूँ। तो मैं वहाँ से आता हूँ और उस चीज़ के लिए मुझे ट्रैवल करके बीस तीस किलोमीटर गया था, वहाँ से आके मैंने ठीक ठाक सा हासिल कर लिया। तो उसका कारण है कि मैं करेक्ट लोगों के बीच में रहा। मुझे हमेशा लगा कि उनकी एक सेंसिबिलिटी रही कि अपन ये बनाते हैं, ये सूट करेगा, ऐसे करते हैं, ये विजन है। तो फिर आप भी धीरे धीरे इवॉल्व होते हो, आप भी सीखते हो कि हाँ अच्छा ये है, फिर आप भी वर्ल्ड सिनेमा देखते हो। मतलब कौन सा आम और हम तो मतलब वो मैंने जैसे आपको कहा कि भी अल पचिनो समझ लें तो बहुत है। तो फिर वो धीरे धीरे उन लोगों के साथ रह के आप समझते हो कि अच्छा क्या है फिल्म मेकिंग, एक्टिंग क्या है, आप वर्कशॉप्स करते हो, वर्कशॉप में सीखते हो। तो धीरे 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 ये सब चीज़ें आपको समझ में आती है कि अच्छा tumbbad क्यों बनानी चाहिए। फिर आपको समझ में आती है tumbbad इसलिए बनानी चाहिए कि ये रह जाएगी, ये कहीं जाएगी नहीं, ऐसा नहीं होगा कि लोग भूल जाएंगे। तो आज कितना प्यार मिल रहा है इस फिल्म को। मुझे, मैं जब भी इंस्टा पे या कुछ डालता हूँ ना तो मुझे दो तरह के कमेंट्स आते हैं, एक tumbbad 2 कब बना रहे हो, एक tumbbad re release कर दो। तो इतना प्यार मिलना छः साल बाद भी तो बड़ी बात आई गेस।
वो तो मैं बात करूंगा ही। एक चीज़ बता दूं, जो मेरा कैमरामैन भाई साहब है यहाँ शाहरुख जो पीछे बैठा हुआ है, हाँ ये देखिए, <laughs> तुम मानोगे नहीं भाई, ये लड़का अभी जब आप आए मुझे बोलने लगा कान में क्या ज़बरदस्त फिल्म है यार, ज़बरदस्त फिल्म, एक फ़ोटो करवा देना।
आप शाहरुख हो, इनफ है। हाँ, हाँ,
और ये वही बंदा है जो बहुत कम फोटो खिंचवाता है लोगों से।
क्या बात है यार।
इसके अगर भी अकड़ है फोटो खिंचवाने वाली,
वो मैं उनको देख रहा हूँ, वो उनको मज़े भी आ रहे हैं interview सुन के, उनको लग रहा है कि अच्छा इस बंदे की जर्नी ठीक है यार।
समझ रहे हो?
हाँ।
ये फोटो जो खिंचवाना चाहता है ये इज्जत वाला फोटो है, ये पॉपुलैरिटी वाला नहीं है भाई, बहुत फर्क है उसमें।
हम्म। अरे thank you, thank, मैं बिल्कुल समझता हूँ, मतलब किसी के हिस्से में ऊपर वाले ने ना प्यार दिया है और किसी के हिस्से में थोड़ी इज्जत दी है, तो मुझे खुशी है जो भी मिल रहा है कि Tumbbad से। मैं समझ रहा हूँ आपकी बात कि ये पॉपुलैरिटी वाला नहीं है, और मैं शायद वो पॉपुलैरिटी वाला स्टार तो बनना भी नहीं चाहता, बन भी नहीं पाऊँगा कि जो हाथ हिलाए और लोग इकट्ठे हो जाएं। मुझे लगता है यार फिल्में बनानी है दोस्त, ऐसी फिल्में जो याद रह जाएं।
आ, आपने सिमरन की थी कंगना रनौत हंसल मेहता के साथ।
जी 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 जी
उस वक्त हंसल और कंगना के बीच में बहुत बवाल मच रहा था।
जी
हंसल ने भी मेरे साथ बात की उसके बारे में।
जी।
उस वक्त आपका फ्रेम ऑफ माइंड क्या था जब ये सारी चीजें चल रही थी?
मैं, मेरा एक तो बहुत कम दिनों का काम था उसमें, और दूसरा मेरे लिए तो खुद के लिए काम मिलना स्ट्रगल थी सर। तो मैं इन सब चीज़ों में क्या जाऊं कि कौन क्या कर रहा है, किसका है। मुझे काम मिल रहा है, बहुत बड़ी बात है। हंसल मेहता डायरेक्टर हैं, बहुत बड़ी बात है मेरे लिए। तो मेरा इन सब चीज़ों में सोचना नहीं था। वो हर आदमी का एक पर्सपेक्टिव होता है, मुझे लगता है कि आ, किसी को लगता है कि मैं स्टार हूँ, मेरे लिए फिल्म बिक रही है तो मैं राइट रखता हूँ चीज़ों पे। किसी को लगता है कि मैं डायरेक्टर हूँ तो मेरी फिल्म है, वो एकदम वैलिड बात है, आपकी फिल्म है तो। पर मेरे लिए तो उन समय ये था कि यार मैं काम मिल जाए, छः दिन शूट कर लूँ, सात दिन शूट कर लूँ, कहीं दिख जाऊँ, नेक्स्ट काम मिल जाए। मेरी स्ट्रगल ये थी तब।
आ, जब आपने नेशनल अवार्ड जीता शिप ऑफ थीसिस के लिए, इमोशनल हो गए थे आप?
हम्म, हम्म। बहुत ज़्यादा। उसमें एक छोटी सी बात ये थी कि आ, मेरे फादर जो थे ना, धोती पहनते थे, बावन साल की उम्र तक उन्होंने साइकिल चलाई थी, एकदम ऑनेस्ट आदमी, कोई फ्रेंड नहीं, कोई दोस्त नहीं। जब मैंने गॉडफादर देखी थी तो मैंने कहा अगर गॉडफादर में से इसको गैंगस्टर निकाल दूँ तो ये मेरा बाप ही है, एकदम फैमिली मैन। मतलब मेरे हिसाब से जो मैंने परसीव की गॉडफादर हुए कि he is a family man, उसको अपनी बेटियों से, बच्चों से बहुत प्यार है। आ, वो डॉन तो बन गया कारण से। तो मेरे फादर को ना कोई भी सरकार अगर आपको वैलिडेशन देना, उनको उसमें बहुत इंटरेस्ट था। तो जब नेशनल अवार्ड मिला था, मेरे फादर चंद उससे तीन चार महीने पहले चल बसे थे। तो जब वो अवार्ड लिखा लिया था ना, तो मुझे बहुत दुख हुआ कि कल को मेरे फादर होते ना तो उनकी मतलब ऐसे छाती चौड़ी हो जाती कि यार नेशनल अवार्ड मिला है मेरे बेटे को। कि उनको समझ में नहीं आता था कि क्यों फिल्म लाइन में जा रहा है। जबकि खुद एक टाइम पे ऐसे रहे हुए हैं मेरे फादर कि उनको फिल्मों का बहुत शौक होता था।
तो उन्होंने क्या किया, एक बार चार फिल्में एक साथ देख पाई डाली, जब वो यंग हुआ करते थे, बारह से तीन, तीन से छः, छः से नौ, नौ से बारह। तो उस दिन से उनका थोड़ा भूत उतर गया, इतना <laughs> सीधा बोले इतने वो हुआ करते थे कि उन्होंने फिर उसके बाद उनको लगा कि यार नहीं। तो ऐसा नहीं था कि वो कोई बहुत ज़्यादा खुश थे मेरी फिल्मों में आने के कारण, पर उनको ये ज़रूर था कि जब सरकार से वैलिडेशन मिलता ना, अगर वो नेशनल अवार्ड के टाइम पे मेरे पापा होते तो मुझे बहुत खुशी होती। मेरे को वो थोड़ा सा मलाल रह गया मन में कि पापा नहीं थे, पापा बस तीन चार महीने पहले चल बसे थे।
आपके पिताजी एक्सप्रेस करते थे? जैसे अगर आपको कोई परफॉर्मेंस के लिए तारीफें मिल रही हैं लोगों से तो पिताजी बोलते थे अरे बेटा I am proud of you, के अंदर ही अंदर रखते थे कि बोलते थे आपसे?
मेरे पिताजी का क्या था कि बहुत ही सीधे आदमी थे। एक चीज़ उन्होंने हमको सिर्फ एक चीज़ सिखाई, मुझे लगता है कि वो हमारी स्पाइन है, वो थी ऑनेस्टी, कि ईमानदार। वो हमेशा उन्होंने किया। वो ऐसा कुछ नहीं था कि बहुत इंटेलेक्चुअल थे, क्योंकि 90% लोगों की तो ना जीवन सिद्धार्थ यहाँ पर ना रोज़ी रोटी कमाने में चला जाता है। ये जो बातें हैं कि आप आर्ट बना रहे हो, आप ये ये अलायदा बातें हैं। तो मेरे फादर उनमें से एक थे कि जिनकी रोज़ी रोटी कमाने में ही पूरा दिन चला जाता था। साइकिल चलाया करते थे बीस तीस किलोमीटर काम के कारण, तो उनका तो जीवन उसमें चला जाता था। तो उनको ये परफॉर्मेंस, ये चीज़ें, उन सब के लिए वक्त ही नहीं मिलता था कहीं। तो ये उनकी जर्नी थी।
अगर पिताजी, मुझे यकीन है यहाँ पे हैं हमारे साथ एक्चुअली, क्या कहोगे उनसे?
बिल्कुल, कि आपसे ज़्यादा प्यार किसी से नहीं करता हूँ। सब कुछ है, बीवी हैं, बच्चे हैं, माँ है, पर फादर से वो कुछ रिश्ते होते हैं जो ऊपर वाले ने बना के भेजे हुए हैं। और शायद मुझे उनसे इसलिए प्यार था कि इतने सिंपल थे ना। मेरे फादर गुस्सा बहुत करते थे, ऐसे फट से नाराज़ हो जाते, झगड़ा कर लेते, डांट देते, और दस मिनट के बाद भूल जाते कि मैंने झगड़ा भी किया है। मतलब पता नहीं, मैं मुझे मेरे फादर से ज़्यादा प्यार किसी से नहीं था। और उसका कारण ये था कि एक डेड ऑनेस्ट सीधा साधा आदमी, उनकी जो सिंप्लिसिटी थी ना, मुझे लगता है कि आज के ज़माने में सिंप्लिसिटी जो है ना इंडिया में प्रीमियम पे है। मुझे उनकी सिंप्लिसिटी से बहुत प्यार था। माँ भी बहुत प्यार करती है, पर मेरे फादर के साथ कुछ अलग ही कनेक्शन था मेरा।
मैंने थर्टी इयर्स कंप्लीट किए इंडियन एंटरटेनमेंट बिजनेस में, और एक चीज ने मुझे हमेशा इंस्पायर की है, आगे बढ़ाया है, वो है मेरे अंदर के अंगार ने। My Angaar merchandise is out. जी हाँ, ये है मेरा अंगार टी शर्ट, अंगार बैग्स, अंगार मग्स, और साथ में जो भी लाइनें मैं बोलता हूं दिल से मेरे podcast में, मेरे चैट शो में, वो सारी लाइनें होंगी मेरी टी शर्ट्स, हुडीज, जंपर्स में at a very very affordable price. My Angaar merchandise is all yours. Angaar खरीदिए और अंगार मचाइए।
क्या आपको लगता है वाकई में hindi फिल्म इंडस्ट्री में सिंपल होना, इतना सच्चा होना एक्चुअली गलत बात है? क्योंकि सब यहाँ टेढ़े हैं मोस्टली, सबका गेम चालू है, सब गेम खेल रहे हैं, बेस्ट फ्रेंड्स बोलते हैं एक दूसरे को शक्ल पे, बट कुछ और चीज़ें पीछे चलती रहती है।
हम्म। मुझे लगता है कि दो तरह की लाइफ आप चूज़ कर सकते हो, स्ट्रीट स्मार्ट और विजन। ये जो आप बात कर रहे हो कि सब स्ट्रीट स्मार्ट है कि पर सब इसी तरह से हैंडल कर रहे हैं, थोड़ा सा कोई विजन, थोड़ा सा आगे की सोचे ना, तो मुझे लगता है कि ऑनेस्टी, सिंप्लिसिटी ये बिकती है, ये चलती है, बहुत लोगों ने प्रूव किया है। जयदीप अहलावत मुझे बहुत ही ईमानदार मस्त actor लगता है। क्या जर्नी है ना, गैंग्स ऑफ वासेपुर में थे, एक सीन था, वहाँ से पाताल लोक ये वो। तो अगर मुझे लगता है इरफान साहब, इरफान साहब से बड़ा एग्जाम्पल क्या होगा, उन्होंने मुझे किस्सा सुनाया था इरफान साहब ने। इरफान साहब कहते कि एक फिल्म थी जिसमें मनोज बाजपेयी साहब लीड कर रहे थे, बहुत पुरानी बात है, और एक छोटे से रोल के लिए इरफान साहब को अप्रोच किया गया था। तो producer ने अप्रोच किया, इरफान साहब कर रहे थे वो रोल। तो इरफान साहब का एक स्टाइल था कि वो जैसे भी पॉजेज लेते थे जैसे, तो उस समय वो फुटेज का ज़माना हुआ करता था, रील चलती थी। तो producer को लगा कि यार ये बहुत फुटेज खा रहे हैं, तो उन्होंने मनोज बाजपेयी को कहा कि यार ये तो अच्छा actor नहीं है। तो उन्होंने कहा नहीं यार बहुत अच्छा actor है। तो आप देखिए ना कि नाइन्टीज़ में किस तरह की एक्टिंग होती थी, इरफान खान ने अपना कभी स्टाइल नहीं बदला। एक होता है ना जो आप ये बात कह रहे हो कि आप जैसी धारा चल रही है उसके हिसाब से अपना रंग बदल लेते हो, वो स्टिक रहे।
हम्म।
और मुझे लगता है कि उनकी जो एक स्टाइल ऑफ एक्टिंग है ना, वो अपने आप में एक यूनिक है। उसका कोई हॉलीवुड में भी तोड़ नहीं है, कहीं तोड़ नहीं है उस एक्टिंग का, कि बहुत ही ऑर्गेनिक, आप क्राफ्ट देख ही नहीं सकते इरफान खान साहब की एक्टिंग में। तो मुझे लगता है कि वो पे करता है, पर वो रास्ता थोड़ा सा लंबा है। सीखें वही हैं कि सच का रास्ता लंबा होता है, सच पराजित हो सकता है, परेशान हो सकता है, पराजित नहीं। पर वो हम मानते नहीं, हमको लगता है कि नहीं यार ये आ, नहीं यार ये तो दादी माँ की, नानी माँ की कहानी है, ये कौन सी आज की डेट में सच होती है। पर सच वही है, आप थोड़ा सा पेशेंस रखो ना तो रास्ता लंबा तो है, पर डेफिनेटली पहुंच जाओगे। मैंने नवाज़ को देखा हुआ है, नवाज़ से मैं 2007-8 में मिला था। नवाज़ एक महीने मेरे शहर में रहा हुआ है, मुझे एक्टिंग सिखाने वाला आदमी नवाज़ था। तो नवाज़ को उस समय कुछ भी नहीं था, पर अपने काम को लेके बहुत कॉन्फिडेंस था उसका। हमेशा ये होता था कि यार ऑब्जर्व करना कि ये कैरेक्टर कैसा है, ये कैसा, तो वो आगे पे करता है ना, कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं आप पहुंचते हो। मुझे लगता है ये सब जो चीज़ें हैं ये शॉर्ट टर्म की चीज़ें हैं, शॉर्ट टर्म में ही रह जाती हैं। आप, आप लोगों को नहीं ठग रहे हो, आप खुद को ठग रहे हो, मुझे ऐसा लगता है।
वो कौन सी चीज़ें है सोहम भाई जो आपको बोला गया है कि यार ये सारी चीज़ें छोड़ दे भाई, नहीं तो तू सरवाइव नहीं कर पाएगा hindi फिल्म इंडस्ट्री में, ये छोड़ दे भाई, क्या कर रहा है तू, क्या था?
ये तो मतलब मेरी तो पूरी जर्नी ऐसी रही है। जो आसपास के लोग जो मुझे बहुत प्यार करते थे, मेरे भाई बहन, कि क्या कर रहा है तू, कैसी फिल्में बना रहा है, शिप ऑफ थीसिस। कोई अंग्रेजी में बात कर रहा है, कोई गुजराती में बात कर रहा है, नाम शिप ऑफ थीसिस।
आइडिया क्या है कि इट्स क्या कहोगे film, it's a story about identity, justice and तो ब्यूटी। अब हमारे गांव जहाँ से मैं हूँ, मतलब मेरा एक ड्राइवर है, वो कहता कि उसने महारानी देखी, वो तो भाई जी ई बार फिल्म बनाई है थे बढ़िया, बस एक फिल्म बनाई भी मैं तो बरखा होती रहती थी। आप समझ रहे हो मेरी भाषा क्या, कि Tumbbad जो फिल्म की बात कर रहा है कि वो कह रहा है कि बारिश होती रहती थी, एक फिल्म बनाई भी मैं कोई और ही भाषा में बात कर रहा, वो शिप ऑफ थीसिस के लिए बात कर रहा है।
जी जी बिल्कुल।
जो महारानी है वो महारानी उनको समझ में आती है कि भीमा भारती।
हम्म।
तो ऐसा तो मुझे बहुत हुआ है कि ये क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है। आसपास के लोग, इंडस्ट्री में भी आप, मैं जब जाता था कहीं किसी से मिलता था कि यार मैं बहुत प्राउडली कहता था मैं फिल्म बना रही हूँ, बस कहता अच्छा हम्म, हम्म, ओके, बस ये ये रिएक्शन होता था कि ये क्यों बना रहा है, क्योंकि या तो मैं बहुत ही इंटेलेक्चुअल टाइप का आदमी हूँ जिसने बहुत किताबें, बहुत फिलोसफी पढ़ी है। क्योंकि शिप ऑफ थीसिस बना के बनाने का मेरा कोर ये नहीं था कि मैं ये एक्सप्लोर करूँ कि what is the idea of identity, beauty and justice. मेरा आइडिया ये था कि यार इस फिल्म को देखकर कोई ऑर्गन्स डोनेट कर दे अपने, तो बहुत बड़ी बात है यार, कितने लोगों को ज़िंदगी मिल सकती है। मेरा बहुत ही सिंपल आइडिया था। तो ये हमेशा हुआ मेरे साथ कि Tumbbad कैसी फिल्म बना रहे हो, इतनी डार्क है, ये है वो है, ये तो मेरा ज़िंदगी भर चलता रहता है।
Tumbbad जो बिगिनिंग में गांधी जी का कोट है, the world has enough for everyone's need but not for everyone's greed.
जी, ji, जी,
ये लाइन आप पर कितना इंपैक्ट छोड़ा है और आपका टेक क्या है इस पर?
हम्म। मुझे लगता है इस लाइन ने मुझ पर बहुत इम्पैक्ट छोड़ा है। और ये जो बात है मैं थोड़ी सी पहले भी समझता था, जो मैंने आपको कहा कि मेरा एक सेट बिजनेस था, सेट लाइफ थी, पर वो मैं छोड़कर आ गया था क्योंकि मुझे एक समझ में आ गया था कि यार इसका कोई एंड नहीं है। अकॉर्डिंग टू मी पैसा एक टाइम के बाद सिर्फ नंबर है, नीड के बाद सिर्फ नंबर है। वो अलग बात है कि नीड के मायने अलग अलग हैं। मतलब मेरे लिए एकदम कंफर्टेबल नीड है कि आपके पास गाड़ी है, ए सी, it's a comfortable need. तो मुझे कहीं ना कहीं समझ में आ गया था। फिर भी Tumbbad जैसी फिल्म मैंने बनाई, खुद सोचा, तो आपको और इम्पैक्ट पड़ता है कि यार लालच का कोई मतलब है नहीं किसी भी चीज़ का। एक लाइन पढ़ी थी मैंने, आपको बताता हूँ कि आ, अपनी उम्मीदों और इच्छाओं का गट्ठर कभी इतना भारी हो जाता है कि जो ज़िंदगी उत्सव होनी चाहिए थी वो त्रास बन जाती है। तो मुझे ग्रीड के लिए यही लगता है कि जो लाइफ दे रही है वो हम ले लें, मज़े करें, फील करें, महसूस करें। उसके अलावा नहीं तो हम सोच रहे हैं लालच, लालच क्या आपको दिमाग को ब्लॉक कर देता है, तो आप प्रेजेंट में ही नहीं रहोगे, तो उसके बहुत सारे नुकसान हैं। पर ये कि शिप, ये अपने Tumbbad के कारण मेरे लिए भी वो बात और अंडरलाइन हुई कि हाँ, दिस इज़ करेक्ट फिलोसफी ये लाइक वैसी ही बात है, दादी माँ क्या है, लालच बुरी भलाई, ये तो हमने कब से सुन रहे हैं ना, दादी माँ नानी माँ की कहानी है। पर वो लगता है यार इस बात का क्या मतलब है, पर है कहीं ना कहीं है मतलब आई गेस.
मैंने सुना है कि Tumbbad पहले आमिर खान करने वाले थे।
नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं था। आ, आमिर खान ने शिप ऑफ थीसिस प्रेजेंट की थी, किरण राव ने की थी, आ, तो आमिर खान ने बहुत प्यार दिया था उस फिल्म को। और मतलब एक एक अजीब सी बात होती है, क्या होता है जब आप बाहर से आते हो ना, आपको कुछ गेम के रूल्स पता नहीं होते तो आप कुछ और ही गेम खेल जाते हो। मैं बहुत ही नाइव हुआ करता था, मतलब मैं नाइव था या मैं बिजनेसमैन था, मैं नाइव नाइव और मुझे लगता है मैडनेस, ये हो सकता है भाई बहन हो कहीं ना कहीं, ये सब मैं मेरे नज़रिए से कह रहा हूँ। तो मुझे लगता था कि यार तभी मैं ऐसी फिल्में बना पाया क्योंकि एक हल्की सी मैडनेस है, बिजनेसमैन हो तो आप एक रिस्क ले सकते हो। तो जब मैं शिप ऑफ थीसिस बना रहा था ना, मैं लोगों को कहा करता था कि यार ये फिल्म अगर एक बार आमिर खान को दिखा दोगे ना तो आमिर खान पक्का सपोर्ट करेंगे इस फिल्म को। और सच में वो हुआ कि आमिर खान ने सपोर्ट किया, नहीं तो शिप ऑफ थीसिस जैसी फिल्म गुम जाती, आज यहाँ नाम भी नहीं होता कि आमिर खान, किरण राव, इन लोगों ने मदद की फिल्म की तो ये फिल्म यहाँ पहुँच पाई। तो उस समय बहुत आना जाना था, बहुत मिलना था, जिस समय हम Tumbbad बना रहे थे, पर ऐसा कभी भी नहीं था कि आमिर खान कुछ रोल करने वाले थे Tumbbad में।
क्या ये फिल्म बनी थी नवाज भाई के साथ भी और फिर रीशूट किया आपने Tumbbad?
नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं, ये मुझे पता नहीं है, ये राही की स्टोरी है जो शायद पहले हुआ करता था, तीन चार साल पहले हमसे, कि राही ने बहुत ट्राई किया, राही,
हम्म। हम्म। कुछ सात प्रोड्यूसर्स से मिले, फिर शेल्व हो गया है ना?
हाँ राही, हाँ ऐसा कुछ था, पर राही बहुत टाइम से ये फिल्म बनाने की कोशिश कर रहा था। अनुराग कश्यप ने इसके लिए बहुत कोशिश की फिल्म को बनाने के लिए, पर आई गेस जिस स्टूडियो के पास लेके जाते थे वो ये कहते थे इसमें आइटम सॉन्ग क्यों नहीं है, इसमें ये क्यों नहीं है, उसमें वो क्यों नहीं है। और उस समय मतलब कौन वी एफ एक्स की फिल्म बनाएगा, मतलब मेरे जैसे आदमी ने तो, मैंने कहा ना कि मैं नाइव था, तो मुझे लगा कि हाँ यार ये तो बहुत ही इंडियन दादी माँ की कहानी है, ये सुनानी चाहिए। पर जब आप सुनाने जाते हो तो जान निकल जाती है। मतलब हमने प्रोस्थेटिक ट्राई किया, दो मिनट का आपका समय लेके मैं आपको बताता हूँ।
अरे और टाइम लीजिए सर, आपका शो है, मजा आ रहा है।
तो हमने, हम क्या थे, सबका ड्राइव और एम्बिशन तो टॉप लेवल करने की चाह, पर एक्सपीरियंस नहीं, कोई मंझा हुआ नहीं था, सब इमेच्योर थे। पैंतीस साल से ऊपर कोई था नहीं हमारी टीम में। तो सबको लगा कि हम वी एफ एक्स नहीं, बहुत स्मार्ट है, हम ना प्रोस्थेटिक में क्रैक कर लेंगे इसको। तो प्रोस्थेटिक में एक सूट बना हस्तर का, हस्तर तब काले रंग का हुआ करता था, ये 2012 की बात है। हमने शूट कर लिया, फुटेज देखें तो हस्तर यहाँ से फटे, यहाँ से फटे, और बेचारे जिस आर्टिस्ट ने किया बहुत मर मर के किया। तो चेंज हुआ कि हस्तर की कुछ डिज़ाइनिंग चेंज करनी पड़ेगी। उस शूट में दादी 500 किलो की हुआ करती थी, तो जिसने प्रोस्थेटिक बनाया और कोई आर्टिस्ट तो उसको सूट को पहनकर चलने को तैयार नहीं। सूबा करके एक लड़का हुआ करता है, मुझे आज भी याद है, तो वो बेचारा सूबा खुद पहन के चल रहा है और थक रहा है, इतना मोटा वो उसका ये सूट है, और तो वो वर्क नहीं कर रहा, कैसे शूट करोगे? आपको क्लमजीनेस तो नहीं चाहिए ना, आपको प्रोजेक्ट तो प्रोडक्ट तो फिनिश चाहिए। तो भी दादी की डिज़ाइनिंग चेंज करनी पड़ेगी, हस्तर की डिज़ाइनिंग चेंज करनी पड़ेगी। फिर दादी पतली हो गई कि दादी पतली हो गई, अब ऐसा करते हैं कि दादी में आइटम ये करते हैं कि दादी पेड़ बन गई, तो ये सब चीज़ें हुई। तो फिर अस्तर चेंज हुआ, तो फिर अस्तर लाल रंग का हो गया, नए आइडियाज़ आ गए, नई री राइटिंग हो गई। फिर प्रोस्थेटिक में हमने शूट कर लिया, लंबा चौड़ा शूट चला। वो एक अलग ही कहानी है कि जिस दिन शूट ख़त्म हुआ था मुझे लगा कि यार मैं किसी वॉर पे था और वॉर रुक गई है। इतना अंदर से ऐसा लगा कि अब फुटेज घर ले जाओ और काटो, बस इतना ही काम है। तो फिर वो हुआ, उसके बाद वी एफ एक्स हुआ, तो बहुत लंबी जर्नी थी। पर आपको लगता है कि यार बहुत ईजी है, बहुत ईजी था नहीं, शायद इसलिए बहुत सारे producer नहीं करते थे। तो पर मैंने नाइविटी में कह लो, मैडनेस में कह लो, ये हाथ में लिया तो रिजल्ट ये है कि आज मैं आपके सामने बैठ के interview दे रहा हूँ कि लोग 2012 में शुरू हुई फिल्म, 2018 में रिलीज़ हुई फिल्म दोबारा सिनेमा में लग रही है, ये उसका रिजल्ट था।
कल्ट क्लासिक बन चुका है इसलिए।
बिल्कुल बिल्कुल, इसलिए बन चुका है कि बहुत ही प्यार से बनाया गया। हमने फिल्म में ना कभी कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया कि मेरे पास पैसे नहीं हुआ करते थे और एक यहाँ का प्रोडक्शन हाउस मुझे सपोर्ट कर रहा था, मेरे पास पोस्ट प्रोडक्शन के पैसे नहीं थे, मैं जैसे तैसे मेरा ऑफिस चला रहा था। तो आपको ऐसे लगता है ना कि आपके पास फुटेज है, आप जाके अप्रोच कर सकते हो लोगों को। मैंने अप्रोच किया तो किसी ने कहा हाँ हम डाल देंगे। अब वो जो जिस वी एफ एक्स कंपनी को लाना चाहें वो मुझे पसंद नहीं, तो फिर मैंने हाथ जोड़ा, मैंने कहा भाई मैं नहीं कर पाऊँगा, मैं मेरी कोई प्रॉपर्टी बेच लूँगा पर मैं बनाऊँगा मेरे हिसाब से। फिर हमारा स्वीडन से वी एफ एक्स हुआ इस फिल्म का, अमेरिका से बैकग्राउंड हुआ। तो जो फिल्म मांगती थी ना, हमने बहुत ही शिद्दत से, और सिर्फ मैंने नहीं, ठीक है मैं producer था, जिस आदमी ने भी tumbbad पर काम किया है, जितने एच ओ डीज, संयुक्ता काजा एडिटर साढ़े तीन घंटे का पहला करता, कुणाल शर्मा जिसने साउंड किया, पंकज कुमार सिनेमाटोग्राफर, राइटर्स, सबने अपनी जी जान लगा दी। tumbbad पर एक आदमी में ऐसा नहीं था जो जॉब कर रहा था, सब पैशनेट थे कि यार ये प्रोजेक्ट कर रहे हैं, कुछ खास कर रहे हैं, कुछ नया कर रहे हैं। तो उसी की बनिस्बत है कि आज ये कल्ट क्लासिक है।
उस वक्त भी लोग ये कह रहे थे कि tumbbad को ऑस्कर के लिए जाना चाहिए था और नहीं गई।
जी। जी।
क्या आपको भी लगा था अंदर ही अंदर कि मेरी फिल्म ऑस्कर के लिए जाना चाहिए था?
जैसे मैंने कहा ना कि उस समय तो फिर भी लगता था कि ऑस्कर जाए या एक वैलिडेशन आपको फील फील होता है, पर मुझे लगता है आज की डेट में क्या फ़र्क पड़ता है, कौन सा ऑस्कर। इंडिया की ऑडियंस के लिए फ़िल्म बनाता हूँ मैं, मेरे को कोई एस्पिरेशन नहीं है कि मेरी फ़िल्म बाहर के लिए बनाऊँ। मैं बहुत ही देसी आदमी हूँ, बहुत ही देसी फ़िल्में बनाना चाहता हूँ। यहाँ की ऑडियंस ने मुझे भर भर के प्यार दिया। जो मैं आपको बता रहा था ना कि मैं कुछ भी डालूँ दो ही कमेंट्स आते हैं कि tumbbad 2 कब बन रही है, tumbbad re release कर दो। तो ओ टी टी पे इतना प्यार दिया लोगों ने, थिएटर में भी ठीक ठाक सा प्यार दिया, अभी मुझे लगता है कि फिर बहुत सारा प्यार मिलेगा। तो क्या करेगा, इसके सामने सारे ऑस्कर फीके हैं।
बट इतना भी नहीं चुभा कि ऑस्कर के लिए नहीं गया।
मुझे लगता है कि नहीं, मुझे मुझे थोड़ा सा उस समय ज़रूर लगा था, पर मुझे बिल्कुल भी नहीं लगता।
अभी नहीं शायद, पर उस वक्त
मुझे लगता है कि ये बहुत मैटर करता है कि मेरी फिल्मोग्राफी क्या है, मैंने फिल्में कौन सी बनाई है, मैंने पाँच बनाई हैं, आठ बनाई है, वो फिल्में कौन सी बनाई हैं, वो मेरे लिए मैटर करता है। मैंने ऑस्कर जीता या नहीं जीता ये मेरे लिए मैटर ही नहीं करता। मतलब इतना क्या सुपीरियॉरिटी है, कितने क्या सुपीरियर हैं वो हमसे कि वो अवार्ड देंगे तो मतलब आ, सब कुछ हो गया, और हमारी फिल्में मतलब हम तरस कोई रहे हैं किसी अवार्ड के लिए कि ऑस्कर दे दोगे तो मुझे पता चलेगा कि मेरी कीमत क्या है। अरे भाई मुझे पता है मेरी कीमत क्या है, मुझे मेरी फिल्म बनानी आती है, मैं मेरी एक्टिंग करूँगा, फेल होऊंगा, गिरूंगा, आपके वैलिडेशन की ज़रूरत नहीं है मुझे। मुझे बिल्कुल कोई इतना हल्ला जो है ना कि मतलब मैं फेस्टिवल जब गया हूँ जब लोग जानते नहीं थे फेस्टिवल के बारे में, Cannes film festival, Venice, Toronto गई थी शिप ऑफ थीसिस, बहुत चंद लोग, एक वर्सोवा में गैंग ही जानती थी मतलब फेस्टिवल। अभी आप देखो फेस्टिवल हर कोई जा रहा है, कान फिल्म फेस्टिवल आपका क्या काम है भाई, ये कान फिल्म फेस्टिवल में राम भी कान फिल्म फेस्टिवल में, श्याम भी काम, अरे आपकी फिल्म नहीं, आपका लेना नहीं, आपका देना नहीं, पीआर क्या क्या हो जाएगा कान फिल्म फेस्टिवल जाके, कुछ हो जाएगा क्या?
ये कुछ लोग तो वहां फिल्म देखने जाते हैं, ऐसा नहीं है कि उनकी फिल्म आ रही है, कुछ लोग तो सिर्फ रेड कार्पेट चलने के लिए चलते हैं भाई।
मैं कह रहा हूँ कि भाई जो फिल्म देखने जाते हैं ना वो बताते नहीं हैं Instagram पे कि हम कांस फिल्म फेस्टिवल आए हैं, जो बताते हैं वो फिल्म देखने जाते नहीं हैं, ये सिंपल बात है। तो ये ऑस्कर, ये फेस्टिवल, मैं ये सब कर चुका हूँ। मुझे आज की डेट में कोई बोले ना फेस्टिवल में फिल्म भेजनी है, मुझे ज़ीरो परसेंट इंटरेस्ट है। It should be, क्योंकि एक मैथ है ना, पहले लोग जाते थे जब ओटीटी नहीं हुआ करता था, जब अनुराग जैसे लोग लेके गए चीज़ों को, क्योंकि वहाँ से कुछ राइट्स बिकते थे, कुछ पैसे आते थे, वो फिल्म मेकर बेचारा उसके पास वो एक ज़रिया होता था कि मैं मेरे आर्ट को कैसे दिखाऊँ। आज आपके पास ओटीटी है, आप ओटीटी को एक्सक्लूसिव राइट्स बेचते हो, पूरी दुनिया के राइट्स लेते हैं वो <coughs> और ठीक ठाक से पैसे देते हैं, तो आप क्यों डीवीडी पे कहीं बेचते फिरोगे फिल्म? तो मुझे ये फेस्टिवल और इतनी जो फसाड है ना एकेडमी और ये ये समझ में नहीं आता है।
अनुराग कश्यप ने बैकआउट किया था tumbbad से?
नहीं नहीं, अनुराग कश्यप कभी भी नहीं थे। अनुराग कश्यप ने बहुत प्यार दिया फिल्म को,
पर कभी इन्वॉल्व नहीं थे और फिर बैकआउट नहीं किया, ऐसा कुछ नहीं था।
नहीं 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 नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये फिल्म मैंने ही चालू की, मैंने ही बनाई, पर अनुराग ने बहुत मदद की इस फिल्म में कि उस समय मैं मैं भी मतलब सब ये एक्सप्लोर कर रहा था ना। आपको लगता है कि हर कोई कह रहा है अरे यार इट्स एन इंटरनेशनल फिल्म, आपको अमेरिका रिलीज़ करनी चाहिए, यहाँ करनी चाहिए, वेनिस गई थी जैसे, तो अनुराग का बहुत प्यार, बहुत सपोर्ट रहा है अनुराग का, विक्रम का, विक्रमादित्य मोटवानी, उन्होंने एक ट्वीट लिखा था वो मुझे आज तक याद है। तो इन लोगों का बहुत बहुत प्यार रहा है। मतलब मुझे इससे याद आया कि मैं ओबरॉय स्प्रिंग में रहता था 2011-12 में,
यहाँ से दो मिनट दूर है बाय द वे.
पास में ही, सामने ही है। और मैं मतलब मेरी प्रॉब्लम कभी भी ये नहीं थी कि मेरी टेबल पे खाना कहाँ से आएगा, मेरा रेंट कहाँ से आएगा, ये सॉर्टेड था। मैं मेरा सेफ्टी नेट बना के आया था, नहीं तो मैं आता ही नहीं। मेरे अंदर इतना करेज नहीं था कि मैं सड़क पे रहूँगा या वड़ा पाव खा लूँगा, जो करते हैं उनको सल्यूट है मेरा। पर मुझे इतना इनसिक्योर, इतना लेस फील होता था ना, मैं कहीं भी जाता, मेरे मतलब मैं आपको एक किस्सा सुनाता हूँ। मेरा ऑफिस, खुद का ऑफिस आराम नगर में, और एक डायरेक्टर मुझे मिलने आया। डायरेक्टर बात कर रहा है मुझसे और मेरा ऐसे हो रहा है कि मैं कुर्सी के अंदर छुप जाऊँ कहीं। और मेरा एक फ्रेंड कह रहा है कि तुझे क्या हुआ था, ये तेरा ऑफिस है, वो ऐसी क्या चीज़ है डायरेक्टर जो तू इतना शर्मा रहा है, इतना आपको इतना अनकंफर्टेबल फील हो रहा है कि आपकी बॉडी फिजिटी हो जाती थी, आपको लगता है कि आपको कुछ आता ही नहीं है, लोगों को पता नहीं कितना पता है, कितना ज्ञान है। तो जब आपके, और आपने एक जर्नी की है जहाँ आपने ज़ीरो से हीरो का सफ़र तय कर लिया, तो बार बार ये क्वेश्चन आता है दिमाग में कि तू यहाँ क्यों रह रहा है, तू यहाँ रह के क्यों स्ट्रगल कर रहा है। मेरा दस साल अपने आप से क्वेश्चन ही हुआ करता था। तो मेरा एक खास दोस्त है आदेश, जिसने Tumbbad को डायरेक्ट की थी, मैं रोज़ाना उससे बात करता रहता था, करता रहता था। एक दिन मुझे उसने कहा कि देख, एक टाइम पे मैंने मन बना लिया था कि मैं चला ही जाऊँगा, लौट जाऊँगा, अगर Tumbbad नहीं होती तो मैं चला भी गया होता। Tumbbad एक मीठी प्रोजेक्ट था जिसको ऐसा लगता था कि ये निकलेगा तो कुछ होगा लाइफ में, और उससे आपको प्यार भी हो गया था अपने बच्चे जैसे। तो आदेश ने कहा कि तू चला जाएगा वो ठीक है, पर तू वहाँ जाके ना खुश नहीं रह पाएगा, तुझे लगेगा कि तू हार के आया है, तुझे लगेगा कि तू डर गया। उस दिन ज़रूर चला जाना जिस दिन तेरा ये डर निकल जाए। तेरे लिए, मेरे लिए शायद मेरी जर्नी का मायने ये है कि मुझे जो बॉम्बे शहर से डर लगता था ना, वो मेरे लिए निकलना बहुत ज़रूरी था। आज मैं आपको सच बताऊं, मुझे ऐसे लगता है मैं गंगानगर में हूँ, मैं इतना कंफर्टेबल हूँ। मुझे ऐसा लगता ही नहीं कि मैं बॉम्बे शहर, मुझे कोई प्रेशर नहीं है बॉम्बे का। मेरी जो लाइफ गंगानगर में थी वो यही है अभी। तो वो, वो मेरे लिए बहुत, उसने मुझे बहुत ही, मतलब मैंने बहुत थेरेपिस्ट के चक्कर काटे हैं उस समय, उस डेकेड में। और वो, मैं वो थेरेपिस्ट का पीछा नहीं छोड़ता था, दो दो घंटे बात करता था उससे, मैं टाइम सीधा दो घंटे का लेता था। और मैं आपके ये शो के थ्रू ये कहना चाहूँगा कि हमारे ना इंडिया में ये टैबू है कि थेरेपिस्ट के पास आप जा रहे हो मतलब आप पागल हो। ये बिल्कुल नहीं है। अगर आप थेरेपिस्ट के पास जा रहे हो तो वो आप ना अप, आज की डेट में किसी के पास समय नहीं है, बाप के पास बेटे को समझाने के लिए समय नहीं है क्योंकि उसकी खुद की लाइफ है। एक आप इंटेलिजेंट दोस्त के पास जा रहे हो पैसे देकर एक अच्छी राय लेने के लिए, ये थेरेपिस्ट का काम है। वो आपको कोई गोली नहीं दे देता है, वो आपसे बात करता है, आपकी प्रॉब्लम समझता है।
जो मुझे थेरेपिस्ट ने बहुत हेल्प की, क्योंकि कंटिन्यूसली मुझे लग रहा है कि I am less, मैं यहाँ चला जाऊँ, मैं वहाँ चला जाऊँ। तो मुझे लगता है एक तो हमें थेरेपिस्ट के पास जाना चाहिए, हमारे यहाँ बहुत टैबू, मैं भी इसलिए नहीं गया था क्योंकि एक तो आदमी को ये लगता है कि मैं बहुत समझदार हूँ, मुझे सब कुछ पता है। दूसरा लगता है कि यार मैं पागल कोई हूँ जो थेरेपिस्ट के पास जाऊँगा, पर ऐसा कुछ नहीं है। तो मैं बहुत स्ट्रगल किया, बहुत चीज़ें की, उनसे बातें कर करके कर करके मुझे अपने इश्यूज़ समझ में आए, वो मैं इश्यूज़ अपने ओवरकम कर पाया। तो मुझे मेरी एडवाइस है, जो भी आदमी को लग रहा है कि वो अगर उसको मेंटली थोड़ा सा भी अच्छा नहीं लग रहा तो उसको जाना चाहिए। और मुझे लगता है रूटीन में जाना चाहिए, हर आदमी को एक महीने में एक बार जाना चाहिए कि भाई मैं ठीक फंक्शन कर रहा हूँ ना। ये सिर्फ इतना ही कि आप अपने वाइज दोस्त के पास जाके सलाह लेके आ रहे हो और कुछ भी नहीं है इससे ज़्यादा।
वाह, थैंक यू। बहुत से लोग जो जाते भी हैं छुपाते हैं ये बात, क्योंकि उनको लगता है कि लोग जज करेंगे उनको। मैं जानता हूँ कितने मेरे दोस्त हैं जो जाते हैं, बट ऑनेस्टली भाई छुपाने की कोशिश करते हैं।
मैं आपको सच बताता हूँ कि मुझे ऐसा लगता है कि आज की डेट में ना थेरेपिस्ट इज लाइक फिजिशियन। जैसे आपको बुखार है आपको फिजिशियन के पास जाना, क्योंकि हम जिस सोसाइटी में रह रहे हैं ना वहाँ मेंटल हेल्थ सबसे बड़ा इशू है। एक ना अरुंधति रॉय ने एक मैं रील देख रहा था उसकी, क्योंकि मेरी जो नॉलेज आती है, मैं किताबें ज़िंदगी में पढ़ने का मौका मिला नहीं मुझे कभी, तो मेरी जो भी इधर उधर से थोड़ी नॉलेज आती है, तो उन्होंने एक बहुत बढ़िया बात की थी कि ह्यूमन रेस में कभी भी हमारे पास इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं थी जितनी आज है। हम इतनी इन्फॉर्मेशन कंज्यूम कर रहे हैं तो हमको पता ही नहीं कि हु वी आर. हर चीज़ हमें एस्पायर कर रही है, हर चीज़ जैसे हम बनना चाहते हैं, हमको पता ही नहीं कि हमें क्या अच्छा लगता है। मुझे कॉफ़ी अच्छी लगती है, मुझे चाय अच्छी लगती है। किसी को मैं कॉफ़ी पीते देखता हूँ तो आ, मैं कहता हूँ कि मुझे भी कॉफ़ी अच्छी लगती है। तो आपको पता ही नहीं चल रहा, आप इतने पजल हो और दुनिया इतनी तेज़ दौड़ रही है। उस रील में उन्होंने कहा था कि हमको इस चीज़ को जानने में इंटरेस्ट ही नहीं है कि हमारा नेबर कौन है, सड़क पे कुछ हम देख ही नहीं रहे, हम अपने हेड में जी रहे हैं। तो इतना मेंटली प्रेशर है आज के ज़माने में। तो मुझे लगता है कि थेरेपिस्ट तो वो आदमी है जो हमारे गली में डॉक्टर होता था ना, बुखार है जाके डॉक्टर को दिखाया, इंजेक्शन ले आओ, थेरेपिस्ट वो है, ये वैसा रोल है। थेरेपिस्ट के पास तो हर आदमी को जाना चाहिए, हर महीने में जाना चाहिए। मैं बार बार इसलिए कह रहा हूँ, it's like a wise doctor, wise friend. और मेरी लाइफ के तो बहुत सारे इश्यूज थे, मैं बहुत स्ट्रगल किया है मैंने, बहुत हेल्प हुई है मुझे।
इनफैक्ट बहुत से लोगों ने कांतारा और tumbbad को कंपेयर किया, ये आपको मालूम है ना?
जी जी जी।
आनंद पंडित साहब ने कहा कि तो producer जो है हमारे फिल्म के, वो कहते हैं इट्स नथिंग लाइक कांतारा।
हम्म हम्म।
जब ये कंपैरिजन चल रहे हैं कांतारा और tumbbad के, आपको क्या कहना है?
मुझे कहना कि पहली बात तो मैंने कांतारा देखी नहीं है और कोई किसी का चीज़ का कंपैरिजन नहीं होता है, बहुत ही सब्जेक्टिव चीज़ है एक तो। मैं तो इस बात से ज़्यादा वो रखता हूँ, मतलब कि आपने क्या इंटेंशन से चीज़ बनाई है। चीज़ें फेल होती हैं, चीज़ें चलती हैं, जर्नी मैटर करती है। मुझे पता नहीं कंतारा कैसे बनी है, क्या बनी है, पर मुझे लगता नहीं किसी का किसी चीज़ के साथ कंपैरिजन होना चाहिए। Tumbbad एक अलग चीज़ है, कंतारा एक अलग चीज़ है, उसको अलग तरह का प्यार मिला, हमें अलग तरह का प्यार मिला, तो दैट्स फाइन। मैं इस, मुझे इस ये बहुत छोटी बात लगती है।
डेलुलु सोलुलु, बच्चे की जान लोगे क्या? हाई ऑन चाय, चाय प्रेमी विचित्र प्राणी बुलाती है मगर जाने का नहीं। Yes, Angaar's latest collection of T-shirts, hoodies, jumpsuits are out. Trendy, cool, new designs with slogans that you and I say in our daily lives at affordable prices. Also, if you're an Angaar customer, if you have the Angaar merchandise with you, click pics with them and post it on your Instagram and tag me at the rate Sid underscore Kannan, and I would love to repost them. Angaar pehno और अंगार मचाओ। संदीप वांगा रेड्डी, इनफैक्ट मेरे ही podcast में उन्होंने Tumbbad की तारीफ की थी।
जी जी,
जो रील जो वायरल हो रहा है अभी, जहां पे वो बोल रहे कि अच्छा Tumbbad, वो मेरा ही podcast था।
अरे क्या, जी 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 जी, अरे वाह, जी जी जी।
उन्होंने बहुत तारीफ की आपकी फिल्म में और दिल खोल करके मेरे ही शो पर। आपका क्या टेक है उनकी फिल्मों पर? जब उन्होंने एनिमल बनाई थी, लोग बोल रहे थे अच्छा यार वो महिलाओं को गलत तरीके से दिखा रहे हैं, अल्फा मेल एक ऐसा टर्मिनोलॉजी आ गया उनके फिल्म से जो बोलते हैं यार मेल्स को इस तरीके से होना चाहिए। उनका ये कहना है कि देखो मेरी फिल्म मैंने एंटरटेनमेंट पर्पस से बनाई है और मैं ग्लोरीफाई नहीं कर रहा हूँ रणबीर कपूर के कैरेक्टर को, पर लोगों को लग रहा है कि मॉरल वैल्यूज, एथिक्स की बातें हो रही है उनकी फिल्म से।
हम्म। मतलब ये ना सब क्या होता है इस कॉन्वर्जेशन का ना सिद्धार्थ, कोई एक जवाब होता ही नहीं है। एक इसका जवाब है कि हाँ अ, लोग थोड़ा सा ऐसा सोचने लगेंगे, इससे चीज़ें ख़राब होगी, सोसाइटी बिगड़ेगी, क्राइम फैलेगा, ये एक पर्सपेक्टिव हो सकता है। मतलब मैं बिल्कुल पॉलिटिकली करेक्ट होने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको ऑनेस्टली बता रहा हूँ, इस बात के तीन जवाब हैं।
प्लीज़। हाँ,
तीन जवाब हैं। एक है, ये बात बिल्कुल है कि आदमी कोई देखेगा और कोई आदमी बच्चे पे शायद इंप्रेशन पड़े और वो ख़राब हो जाए, ये एक बात है। दूसरी ये बात है कि भाई मैं ऐसी चीज़ बनाना चाहता हूँ, मैं इसमें विश्वास रखता हूँ, या ये स्टोरी है तो समाज से ही, मतलब वो मिरर वाली जो बात है ना कि अ, अंडा पहले आया या मुर्गी, समाज से आप फिल्में बना रहे हो या फिल्मों से समाज बिगड़ रहा है, ये कॉन्वर्जेशन मुझे लगता है कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसके अलग-अलग पर्सपेक्टिव हो सकते हैं कि किसी को लग सकता है कि हाँ सोसाइटी पे इम्पैक्ट पड़ता है, किसी को लगता है कि नहीं ये मैं कहानी कहना चाहता हूँ, ये ज़रूरी है मेरे लिए एज एन आर्टिस्ट, फ्रीडम स्पीच क्या फ्रीडम ऑफ स्पीच, तो हर आदमी का अपना पर्सपेक्टिव हो सकता है। यस।
क्या आपने रीमा कागती को सामने से फोन करके बोला कि मुझे दहाड़ में रोल दो?
नहीं, मुझे ऑडिशन किया गया था। आ, नहीं, आ, मैंने शायद फ़ोन नहीं किया था, मैंने ऑडिशन किया था।
पर आपने उनको फोन किया था?
पर मुझे उनके साथ काम करके बहुत मज़ा आया। मतलब वो जो लोग हैं ना, मज़ेदार लोग हैं। कि मुझे याद है एक छोटा सा किस्सा, हम राजस्थान में शूट कर रहे थे, सात बजे टाइप की शिफ्ट होती थी, तो ठंड का टाइम था, पहुँचे, एडीज़ पे प्रेशर होता था, लाओ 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 एक्टर को लाओ, क्योंकि सीरीज़ है, टाइम भी नहीं है। तो मैं सात बजे पहुँचा, फटाफट तैयार हो गया, मैंने ब्रेकफास्ट नहीं किया था, मैं पहुँच गया शॉट देने के लिए। मैंने शॉट दिया और टेक होते ही है कि यार एक टेक और लेंगे, तो गैप मिला, मैं फटाफट कुछ खा रहा था, तो रीमा ने देख लिया, तो उसने पूछा कि तूने ब्रेकफास्ट नहीं किया? मैंने कहा नहीं। उसने सब कुछ रुकवा के कहा कि पहले इसको ब्रेकफास्ट करने दो। तो वो जो केयर होती है ना कि एक डायरेक्टर आप आपके नीचे सब हैं, तो बहुत अपना क्रू का ध्यान रखती है रीमा, कि एक्टर या एडीज़ या सब, तो वो डायरेक्टर बढ़िया है ये तो बात सब जानते हैं। मुझे ऐसे लोगों के साथ काम करने में बहुत मज़ा आता है जिनकी वैल्यू सिस्टम बहुत हाई है।
सोनाक्षी के साथ बॉन्ड कैसे था?
बहुत मज़ेदार था। आ, मतलब मैं खुद बहुत ही सोशली थोड़ा सा ऑकवर्ड आदमी हूँ, और पर एक आपको लगता है कि सोनाक्षी सिन्हा मुँह फट होगी, एरोगेंट होगी, आप एक नोशन के साथ जाते हो, आपने अपने आप दिमाग में एक कहानी बना ली है, पर ऐसा कुछ नहीं था। वो बहुत ही हार्ड वर्किंग थी, बहुत ही सबसे प्यार से बात करती थी, बहुत ही ओपन थी, ओपन थी, मतलब ऐसा होता ना कि बंद होता है आदमी कहता है कि नहीं यार मेरे पास ही मत आओ, ऐसा कुछ भी नहीं था, बहुत ही कैजुअल थी। ऐसा लगता नहीं था कि आप इतने बड़े स्टार के साथ काम कर रहे हो।
उनकी शादी के लिए गए थे कि नहीं आप?
नहीं भाई साहब, मैं राजस्थान में था उस समय।
आप सोशली ऑकवर्ड हो, माने अभी आप bollywood पार्टीज वार्टीज जाओगे तो आप थोड़े वैसे हो जाते हो।
मैं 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 पहले ऑकवर्ड था, अभी मुझे लगता है कि मुझे पसंद ही नहीं है। शायद मैं भी अपना फिगर आउट कर रहा हूँ कि हु I am, कि मैं कौन हूँ। आप ये जो पार्टीज़ में जाना, ये सब भी तो हमें बेचा गया है ना कि यार ये bollywood पार्टीज़ में जाते हो तो कूल होते हो यार, कि क्या मज़ा होता है यार वहाँ, क्या दारू पी जाती है और क्या होता है, क्या डांस होता है, कितना कूल होता है।
हम्म।
एक वीडियो आपने बनाया और ऐसा लग रहा है कि ज़िंदगी ऐसी हो तो मज़ा आ जाए, पर वो सच नहीं है। वो किसी के लिए सच हो सकता है, किसी के लिए सच नहीं हो सकता। तो मैं भी इस इम्प्रेशन से आया था, ये इम्प्रेशन मुझे भी बेचा गया था। पर भी मैं फिगर आउट करता हूँ कि यार मैं कहीं जाऊँ, मैं मुझे ग्यारह बजे नींद आती है, मुझसे चार बजे जगा ही नहीं जाता। मैं अपने पसंद पसंदीदा लोगों से ही बात करना चाहता हूँ, और भगवान ने, ऊपर वाले ने मुझे इतना आ, वो दिया है कि मुझे ज़रूरत नहीं है उसके अलावा किसी से बात करने की, वो मुझे प्रिविलेज है। तो मैं क्यों जाकर पार्टी में खड़ा हूँ और किसी से बात करूँ? मैं वो जो नेटवर्किंग करते हैं उसमें मानता ही नहीं हूँ।
मुझे लगता है कि यार लोग जानते हैं मुझे मुझे काम मिलना होगा तो दे देंगे। और मुझे लगता है वो सिस्टम भी बहुत चेंज हो गया है आज की डेट में। कास्टिंग बहुत ही ऑनेस्टी के साथ होती है। ऐसा नहीं है कि आप किसी नेटवर्किंग के काम, मैं तो किसी को खुद ना लूँ अगर मुझे लगता है कि ये रोल में फिट नहीं है, अगर मैं एज ए producer कहूँ कि वो मेरे बहुत करीब है, मैं उसमें मानता ही नहीं हूँ। मुझे लगता है आपका काम बोलना चाहिए।
दो नेशनल अवार्ड्स के बाद क्या काम मिलना आसान हो गया आपके लिए?
हम्म, बिल्कुल नहीं, कोई काम नहीं।
अभी भी संघर्ष करना पड़ता है।
अभी भी संघर्ष करना ही पड़ता है कि एक मैंने क्या किया है, सिमरन हंसल मेहता, उनको शिप ऑफ थीसिस देख के बहुत मज़ा आया था।
हम्म।
उन्होंने कहा सोहम तुम बहुत अच्छे actor हो, मैं उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ। जब एक टाइम होता है ना जब आपको सहारे की ज़रूरत होती है, आपको पता नहीं होता कि आप, ना मैं एन एस डी से आता हूँ ना मैं एफ टी I से आता हूँ, तो आपको पता नहीं है कि आपको एक्टिंग आती भी है नहीं आती। तो दो लोग थे जिन्होंने हमेशा मेरी तारीफ़ की थी, एक तो दिबाकर बनर्जी, एक हंसल मेहता। तो हंसल मेहता ने मुझे सिमरन में काम दिया। दिबाकर बनर्जी मुझे ब्योमकेश बख्शी में कास्ट करना चाहते थे, सुशांत के दूसरे वाले रोल में, सुशांत और एक उनके साथ जो था। उन्होंने मेरा ऑडिशन भी किया, ऑडिशन किया हनी त्रेहान ने। तो उनको तो मैं फिट नहीं लगा क्योंकि वो एक्टिंग के हिसाब से काम करना चाहते थे। उन्होंने लगा था कि सुशांत और तुम्हारी हाइट एक जैसी लगेगी, दोनों हीरो टाइप के कुछ लगोगे, ऐसा उनका कुछ लुक को लेके होता है। पर हनी त्रेहान को मेरा ऑडिशन इतना अच्छा लगा कि उन्होंने मुझे तलवार दी थी। फिर मैंने की महारानी, महारानी मुझे मिली सुभाष कपूर। हम नेशनल अवार्ड पे गए, उनको मिला था जॉली के लिए अवार्ड, हमें मिला था शिप ऑफ थीसिस के लिए। और उन्होंने सोचा नाम ship of Theseus, Anand Gandhi, Sohum Shah, सोचा बहुत ही इंटेलेक्चुअल आदमी, कोई एन आर आई टाइप का होगा। तो मुझसे मिले कि hi I am Subhash Kapoor. मैंने कहा हाय सर, मैं sohum Shah. कहाँ से हो? मैंने कहा श्री गंगानगर राजस्थान। कहा अच्छा। तो वहाँ से हमारी जो बॉन्डिंग हुई कि वो भी बहुत देसी आदमी है, तो जो एक कनेक्शन हुआ हमारा। फिर ये बात है चौदह की, फिर काम हुआ अब जाके उन्नीस बीस में, पर उनके जहन में रहा कि हम कभी साथ में काम करेंगे। मैं उनसे कभी कभी मिलता रहता था, उनसे बातें करता रहता था। तो मुझे काम जितने भी मिले हैं, जो मेरे काम देख कर मुझे दो तीन काम मिले, बाकी ऐसा नहीं है कि बहुत राह आसान हो गई हो या फिल्में बनानी भी आसान हो गई हो। tumbbad के बाद भी मैंने भी एक फ़िल्म बनाई है क्रेज़ी करके, जो जल्दी आने वाली है। तो वो भी मैंने बहुत ट्राई किया कि कोई फंड कर दे, कोई स्टूडियो ऑन बोर्ड आ जाए, कोई आता ही नहीं है। सबको बहुत ही अतरंगी, बहुत ही स्कैरी आइडियाज़ लगते हैं। जिन आइडियाज़ में मैं फिल्म बनाता हूँ मुझे लगता है लोगों को लगता है बहुत ही डरावने हैं, कमर्शियली वाइबल नहीं है, या मतलब इसमें हम पैसा खो देंगे, बहुत ही अतरंगी आइडियाज़ हैं। पर मुझे शायद ऐसे आइडियाज़ में फिल्म बनाने में मज़ा आता है।
एक थियरी जो अभी चल रही है, tumbbad re release हो रही है, ठीक है, लोग कह रहे हैं ऑब्वियसली अच्छी फिल्म है, कल्ट फिल्म है, तो री रिलीज हो रही है।
हम्म, हम्म, हम्म,
एक और सेगमेंट है जो कहता है कि hindi फिल्में जो आजकल बन रही है बड़ी बुरी बन रही है, देखने में मजा नहीं आ रहा, that's why they are not working at the box office.
हम्म, हम्म, हम्म।
जिस कारण की वजह से tumbbad जैसी क्लासिक्स अब वापस ला रहे हैं। आपको भी लगता है ये लॉजिक ठीक है?
मुझे लगता है इसके दो तीन लॉजिक हैं। शायद मुझे लगता है मेरी हर बातों में दो बातें होती हैं, क्योंकि वो सीरियल आया करता तो इस बात की दो बातें होंगी।
<laughs> I I know I know.
Have you seen that office office?
ये वो बच्चन साहब की बात थी ना कि कीड़े दो प्रकार के होते हैं, एक वो जो स्प्रे मिलता है, हम का डायलॉग है ये, हाँ गंदी नाले का कीड़ा, एक वो जो स्प्रे नहीं मिलता है।
गंदी नाली का कीड़ा।
तो मुझे लगता है कि एक तो इसमें ये हुआ कि जैसे ओ टी टी आया ना, ओ टी ने ओ टी टी ने हर चीज़ की प्राइस बढ़ा दी सत्रह अठारह में, क्योंकि उन्होंने पैसे देने चालू कर दिए तो लोगों ने प्रोजेक्ट बनाने चालू कर दिए, हर चीज़ का प्राइस बढ़ गया। फिर ओ टी ने टाटा बाय बाय कर दिया ओ टी टी ने, अभी उन्होंने प्राइस घटा दिया, तो वो एक डिस्पैरिटी है, कॉस्ट इफेक्टिव नहीं है चीज़ें, तो चीज़ें कम बन रही हैं, इसलिए 2024 खाली है।
हम्म।
जब मैं Tumbbad रिलीज़ कर रहा था, मेरे पहले अंधाधुन एक वीक पहले, एक वीक बाद बधाई हो, ऐसे स्लॉट मिला करते थे। और 2024 आप देखो तो खाली है। एक तो इसलिए खाली क्योंकि फिल्में नहीं बनी, ये एक मुद्दा मुद्दा कारण है। दूसरा, इस बात में कोई दो राय नहीं है कि हम अच्छी फिल्में नहीं बना रहे हैं, क्योंकि हम राइटर्स में बिल्कुल भी इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं। इन चार पाँच सालों में थोड़ा फ़र्क आया है कि राइटर्स को पैसे मिलने लगे हैं, क्रेडिट मिलने लगा है। अकॉर्डिंग टू मी डायरेक्टर बाद में है, मेरे लिए राइटर जो है स्पाइन है इस बिजनेस की। हम राइटर्स को नर्चर नहीं करते हैं। इसमें भी दो तीन बातें हैं।
अरे करो करो सर, अच्छा लगता है, सारे ऑप्शन अच्छे लग रहे हैं मुझे।
<laughs> तो, तो एक तो राइटर्स की खुद की प्रॉब्लम ये है कि इतना प्रेशर है ना, कोई आदमी कहाँ से आया है, फ्लैट का किराया देना है, राइटर्स तीन तीन प्रोजेक्ट एक साथ में करने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि सर्वाइव करना है, कहीं आउट नहीं हो जाए, इस पे भी काम कर रहे हैं, इस पे भी काम कर रहे हैं, इस पे भी काम कर रहे हैं, क्योंकि हम उनको नर्चर नहीं कर रहे हैं। हम किसी राइटर को ये नहीं कह रहे हैं कि यार मुझे तू जम गया, तेरा आइडिया जम गया, ये कहानी है, अपने छः महीने एक साल लेंगे, इसको बड़े आराम से लिखते हैं। सबकी डेडलाइंस हैं, you have to deliver, mail आ जाएगा। मुझे नहीं लगता पहले राइटर्स ऐसे काम करते थे। तो वो राइटर्स को आप फ्रीडम दोगे कि हाँ यार आपको पैसे मिलेंगे, आपको छः महीने आठ महीने का टाइम मिलेगा, आप सोचो, अच्छे से लिखो। ये बहुत ही कलाकारी काश्तकारी का काम है राइटिंग, ऐसा कोई फॉर्मूला नहीं है। ये बिल्डिंग बनाना फॉर्मूला है, मैंने बहुत बनाई है कि आठ महीने का टाइम बोलोगे तो दस महीने में तैयार हो जाएगी। भैया राइटिंग ऐसी नहीं है, एडिटिंग ऐसी नहीं है, फिल्म मेकिंग ऐसी नहीं है। एक Aamir Khan ऐसे इंसान है जो यहाँ पर प्रॉपर फॉलो करते हैं, उनकी डेट आगे पीछे हिल जाए, उनको फिल्म नहीं लगती तब तक रिलीज़ नहीं करते। एडिटिंग में जैसे मैंने एक फिल्म बनाई है 2022 में, जो मैं बता रहा हूँ क्रेजी, 2022 में शूट हुई है, एडिट में टाइम लग रहा है, लग रहा है, दो साल हो गए, अब जाके रिलीज़ करेंगे। वैसे ही राइटर है, आप एक टाइम को, एक चीज़ को आईडी, एक राइटर को नर्चर करो, उसको सिक्योरिटी दो कि आपको पैसे मिलेंगे, आपको एक साल के पैसे मिलेंगे, आप आराम से लिखो। वो हम नहीं कर रहे हैं, हम राइटर्स में इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं, वो सबसे मेन कारण है मुझे लगता है।
अच्छा, मैं आपसे एक सवाल पूछूँगा।
एक और बात बता रहा हूँ सर, दूसरा हमारे यहाँ इकोसिस्टम नहीं है कि राइटर्स को हम कैसे सिखाएं, कैसे, मतलब इतने अनकट जेम्स आते हैं बाहर से, कोई जयपुर से, कोई इंदौर से, कोई लखनऊ से।
हाँ बोलिए।
वो आइडियाज़ लेके आते हैं, पर उनको कैसे फिल्म में ढाला जाए ना। फिल्म एक क्राफ्ट है कि बीट है उसमें। अगर आप थिएटर में कोई आपको पैसा दे के फिल्म देखने आया है तो उसको बोर नहीं होना है, तो उसका एक सेटअप है कि उन आइडियाज़ को कैसे नर्चर करें, उन आइडियाज़ को भी। तो हमारे यहाँ कोई सिस्टम नहीं है जहाँ राइटर्स को सिखाया जाए। आप समझ रहे हो, खुद ही धक्के खा खा के इधर उधर करके आप सीख रहे हो। तो ये मुझे बहुत बड़ी प्रॉब्लम लगती है। तो आपके सिनेमा जो खाली है उसका दो कारण है, कॉस्ट इफेक्टिव नहीं है और दूसरा राइटर्स, राइटर्स पे हमें काम करना चाहिए।
एक सवाल है और देखना चाहता हूँ कि आप डिप्लोमेटिक रहोगे या स्ट्रेट फॉरवर्ड। अभी तक तो आप स्ट्रेट फॉरवर्ड रहे तो अप्रिशिएट दैट.
जी।
लोग कह रहे हैं जैसे Akshay Kumar पाँच पाँच छः छः फिल्में कर रहे हैं साल की, और एक होता है Aamir Khan school of thought जो एक फिल्म एट वन टाइम, जब तक आमिर को फिल्म पसंद नहीं आती रिलीज भी नहीं होती।
हम्म, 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 हम्म।
लोग कह रहे हैं अभी पाँच छः फिल्म Akshay Kumar जो करते हैं ओवरडोज हो गया, जिसकी वजह से उनकी फिल्में नहीं चल रही हैं। आपका स्कूल ऑफ थॉट कौन सा है?
मेरा स्कूल ऑफ थॉट है Aamir Khan. मैंने मेरी ज़िंदगी में Aamir Khan के हिसाब से वर्क किया। मेरे गुरु Aamir Khan हैं। जैसे मैं दो मिनट का आपका फिर समय लूँगा। हमारे भैया कोई एजुकेशन सिस्टम नहीं था, जो स्कूल का सिलेबस था वो फॉलो करते थे। मैंने जो कुछ सीखा है फिल्मों से सीखा है और वो मैंने मेरे बिजनेस में भी इम्प्लीकेट किया है। ऐसा नहीं कि मैंने फिल्म लाइन में किया है। Aamir Khan से मैंने सीखा था कि एक काम करो, अच्छे से काम करो। मैंने जो मेरा real estate का काम किया, एक ही काम किया, पर वो अच्छे से किया। नहीं तो उस समय क्या होता है, आदमी जब चलती है ना तो पेट्रोल पंप भी खोल लेता है, दस कॉलोनीज काट देगा, दस चीज़ें कर देगा। मैंने कुछ नहीं किया, मैंने एक काम पर फोकस किया, उसके फल मैं आज भी खा रहा हूँ। सक्सेस जो है बाय प्रोडक्ट है, मैं स्कूल ऑफ थॉट्स में मानता हूँ। तो मैं तो Aamir Khan को अपना गुरु मानता हूँ, मेरे लिए मेरे द्रोणाचार्य हैं, तो मैं उस स्कूल ऑफ थॉट को फॉलो करता हूँ। वो दूसरा स्कूल ऑफ थॉट कैसे वर्क करता है मुझे पता ही नहीं है, मैं उस पर कॉमेंट करने के लिए करेक्ट आदमी नहीं हूँ, पर मेरा school of thought Aamir Khan.
महारानी में आपका बॉन्ड हुमा के साथ कैसे था?
बहुत अच्छा था। हुमा मतलब इतनी एनर्जी है उसमें कि पता नहीं कहाँ से लाती है, और बहुत ही कंफर्टेबल फील कराती थी। तो बहुत दोस्ती थी, हम बहुत मतलब हैंग आउट करते थे। सुभाष कपूर का एक सर का हमारा रूम होता था, हम सब वहीं पहुंच जाते थे। तो बहुत मज़ा आता था। हुमा के साथ मुझे बहुत मज़ा आया, पर सुभाष कपूर सर के साथ मुझे बहुत मज़ा आया। मुझे, मैंने बहुत कुछ सीखा उनसे और बहुत कुछ अनसेड सीखा। ऐसा नहीं कोई आदमी आपको क्लास लेके सिखाता है, आप मुझे लगता है करेक्ट लोगों के साथ रहो ना, हैंग आउट करो तो भी आप सीख जाते हो।
आनंद एल राय, उन्होंने भी को प्रोड्यूस किया है ना Tumbbad?
जी जी। नहीं, उन्होंने प्रेजेंट की थी फिल्म। फिल्म हमने बनाई थी, तैयार हो गई थी।
हाँ,
जब उसकी फर्स्ट कॉपी निकली तो हमने उनको अप्रोच किया था। उन्होंने फिल्म देखी, उनको अच्छी लगी, वो ऑन बोर्ड आ गए। तो फिर उन
प्रेजेंट का मतलब क्या होता है सर?
प्रेजेंट का मतलब I guess ये होता है कि एक प्रोड्यूस का मतलब होता है आप फिल्म बनाते हो, प्रेजेंट का मतलब होता है कि आप वो लेकर उसमें एक पी एन ए डालकर डिस्ट्रीब्यूशन करते हो, मार्केटिंग करते हो, फिल्म को लोगों तक पहुंचाते हो। जैसे कि शिप ऑफ थीसियस में किरण राव थी, फिल्म वो मैंने बनाई थी, फिल्म हमने दिखाई थी किरण को कि ये फिल्म है, और उन्होंने प्रेजेंट किया था। वो आ, उसको ये उस समय कौन सा स्टूडियो हुआ करता था, रोनी स्क्रूवाला का, यूटीवी, यूटीवी को ऑन बोर्ड लेके आए, तो उन्होंने डिस्ट्रीब्यूट किया, उन्होंने मार्केटिंग बजट डाला। तो ये प्रेजेंटर का काम होता है। यस,
तो उनके साथ रिश्ता कैसे आनंद के साथ,
बहुत अच्छा, मतलब डार्लिंग आदमी है, बहुत ही डार्लिंग आदमी है, बहुत ही वार्म।
है ना?
मतलब मुझे ऐसा लगता है कि जैसे मैं मेरे बड़े भाई से बात कर रहा हूँ।
बड़े सॉफ्ट तरीके से बात भी करते हैं ना।
सॉफ्ट तरीके से बात करते हैं और उनकी इंटेंशंस बहुत म-, उन्होंने बहुत कोशिश की फिल्म के लिए, जो कुछ कर सकते थे उन्होंने अपना पूरा प्रयास किया।
अच्छा, अभी सब लोग जो मेरे यहाँ सेट पे है सब मुझे व्हाट्सएप कर रहे हैं कि भाई tumbbad 2 कब आएगी पूछ लो।
यार छः साल हो गए हम कुछ क्रैक करने की कोशिश कर रहे हैं, पर हम वो फिल्म ऐसे बिल्कुल भी नहीं बनाना चाहते कि प्रोजेक्ट की तरह कि tumbbad को प्यार मिला तो आप बना दो। तो मुझे लगता है कि अभी एक राइटिंग हमने की है, एक आउटलाइन डिसाइड हो गई है, तो I am hoping कि 2025 में शूट चालू हो जाए। आएगी कब ये मुझे नहीं पता, क्योंकि हमारी फिल्मों का कोई डेडलाइन सिस्टम नहीं होता कि अच्छा ये 26 में आएगी, ये 27 में आएगी। जब फिल्म की डेस्टिनी लिखी होगी तभी आएगी। पर मुझे उम्मीद है कि अगले साल हम शूट शुरू कर देंगे।
जाने से पहले
हम्म।
दो सीख जिंदगी से जो आपने सीखी है, जहां आपने बोला यार जिंदगी मेरी टीचर है भाई, मैंने ये दो सीख लिया और पकड़ के रखूंगा।
मेरा भाई ना, मेरा एक बड़ा भाई है और वो गंगानगर में रहता है। वो एक ही बात कहता है कि लाभ हानि यश अपयश सब प्रकृति के हाथ में है। तो लार्जली वो सरेंडर की बात कहता है। मेरे पास दो नहीं, मेरे पास सिर्फ एक ही सीख है कि मुझे लगता है कि there is no free will, you have to surrender. आप कंट्रोल कर ही नहीं सकते।
सरेंडर टू व्हाट भाई?
Surrender to surrender to God, surrender to जो भी आप मानते हो कि हाई पावर कह लो, डिवाइन फोर्सेस कह लो, नेचर कह लो, पर आप तो बहुत छोटे हो, इस बात में कोई दो राय नहीं है।
Divine forces?
और ये मैंने मेरी लाइफ से एक्सपीरियंस किया है। मैं उस जर्नी से आता हूँ कि आप सोचो ना, एक सत्रह अठारह साल में लड़का काम करे, चौबीस पच्चीस साल में क्रैक मार दे, बहुत सारे पैसे कमा ले, उसका कॉन्फिडेंस कैसा होगा। जब मैं आया था तो मैं यहाँ पूछा करता था यार यशराज की वर्थ कितनी है, मुझे ऐसा लगता था कि यार मैं कुछ दिन काम करूँ तो मैं शायद यशराज इतने पैसे कमा लूँगा। तो वो इतनी एक अंदर आपके ह्यूमिलिटी होते हुए भी आपके अंदर कॉन्फिडेंस कह लो, फिर धीरे धीरे लाइफ ऐसे थप्पड़ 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 मारती है कि आपको लगता है कि यार ये भी मुझसे अच्छा, ये भी मुझसे अच्छा, ये भी मुझसे अच्छा। और फिर अंत में आपको समझ में आता है कि ये बहुत ही डिज़ाइन है, ये आप तो कुछ हो नहीं इसके अंदर, there is no free will, आप सरेंडर कर दो, ये सब प्रकृति के हाथ में है। जैसे मुझे कोई क्वेश्चन पूछता है कि आप पाँच साल बाद अपने आप को कहाँ देखते हो, तो मुझे लगता है यार इस क्वेश्चन का मतलब ही कहाँ है, क्या है, मैं कौन होता हूँ देखने वाला, सब स्वतः हो रहा है। हम आज का दिन काम कर लें, भाग दौड़ कर लें, हमारे इतना ही है। और हमारे हाथ में ये भी नहीं है, अगर आप ये कह दो ना कि अच्छा मैं भाग दौड़ नहीं करूँ तो, तो आप कह रहे हो कि सब कुछ लिखा हुआ है तो फिर कैसे होगा। अरे तुम्हारे हाथ में नहीं है, ऐसे कुर्सी पे बैठना भी तुम्हारे हाथ पास नहीं है। कोई दिमाग में ट्रिगर होगा, कोई इधर से उधर ग्रह जाएगा और आपको कहेगा कि बेटा चलो काम पे लगो।
Thank you so much Sohum भाई, दिल से मजा आ गया मुझे, दिल से यार,
Thank you thank you बहुत मज़ा, मुझे भी बहुत मज़ा आया आपसे बात करके।
दिल से, दिल से अमेजिंग आदमी हो, बड़े सिंपल हो।
सिंपल ही होना चाहिए, मतलब फसाड की क्या ज़रूरत है।
अरे भाई तीस साल में इतने लोगों से मिला हूँ जो इतना एक्टिंग करते हैं रियल लाइफ में भी भाई, उनको देखकर मैं थक जाता हूँ भाई।
पर मैं आपको सच बता रहा हूँ, मैं आपको सच बता रहा हूँ, आदमी को लगता है जैसे ना, एक छोटी सी बात और बताता हूँ इसमें। मेरी एक नीस है, वो कहती है कि मामा स्मार्ट वर्क होता है, smart work, we should do smart work. मैंने कहा बेटा देख सुन, स्मार्ट वर्क सबको पता है, किसी को ये नहीं पता कि हार्ड वर्क होता है। हमेशा मुझे लगता है कि जो रास्ता लंबा लगता है ना वो छोटा होता है, और हमें लगता है कि रास्ता छोटा है वो बहुत लंबा होता है।
और आपका रास्ता लंबा होगा और अच्छा है, सिंपल है, और जैसे मैंने कहा कि बहुत इज्जत कमाई भाई, और ऐसे ही इज्जत कमाते रहो आप।
लंबा लंबा <laughs> मैं तो बहुत खुश हूँ, अच्छा है, बहुत अच्छा। Thank you thank you thank you मेरे भाई, मज़ा आया आपसे बात।
हाँ, and and keep it simple always भाई।
मुझे लगता है अब तो सिंपल ही रहने वाला है मामला, वो उम्र ही बीत गई है जहां आप ये सब चीज़ें कर पाओ। चलिए, thank you thank you thank you भाई।
Sohum Shah, thank you. Thank you brother.